हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का magnet brains के आईआईटी जेईई और नीट चैनल पे। जी आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक नया chapter which is nothing but the friction. देखो भाई, कई जगह पे आपको ये लॉज ऑफ मोशन के साथ मिल जाएगा, मैं थोड़ा इसको अलग से पढ़ा देता हूं ताकि थोड़ा सा फील आ जाएगा नए चैप्टर की भी थोड़ी सी, है ना। हाँ, तो ऐसा कुछ नहीं, लॉज ऑफ मोशन में भी इसी के Concepts मिलेंगे आपको। तो आप जब देखोगे तो लॉज ऑफ मोशन के जो वो ब्लॉक वाले डायग्राम थे ना, उसी में friction भी कहीं ना कहीं घुस जाता है बीच में। तो भाई अगर friction आ गया तो फिर क्या करोगे, कैसे उसको सॉल्व करोगे, तो वो सारी बातें इस चैप्टर में हम पढ़ने जा रहे हैं। ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, ऑलमोस्ट तीन से चार लेक्चर्स में हम इसको खत्म कर देंगे फाइनली। तीन से चार भी ज्यादा बोल, तीन लेक्चर्स में हम इसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और फिर इस friction से रिलेटेड सवाल देखेंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो मेरा नाम आशीष कपलेश, मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं। मैं more than fifty thousand students को पढ़ा चुका हूं और ये मेरा एक्सपीरियंस आपके लिए भी फायदेमंद होगा अगर मेरी कही हुई बातों को फॉलो करोगे तो। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह होती है बेटा कि जब भी मैं आपको यहां पे क्लास में कोई भी चीजें पढ़ाऊं या फिर कोई भी टॉपिक एक्सप्लेन करूं तो उसके नोट्स बनाना बहुत जरूरी है। आप अपने हाथों से चीजों को लिखोगे तो वो आपके लिए ज्यादा फायदेमंद है, आप लॉन्ग टर्म तक चीजों को याद रख सकते हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन की वीडियोस हैं उनको देखिए और उससे नोट्स बनाइए, ठीक है। जब भी आपने एक चैप्टर कंप्लीट किया, जैसे कि आज लेक्चर हम कंप्लीट करेंगे, तो आज के लेक्चर कंप्लीशन के बाद आपको मिलेगा daily practice problem D P P. तो डी पी पी में कुछ चंद सवाल होंगे, उन चंद सवालों के जवाब आपको देखने देने हैं और वो सवाल सारे के सारे उस पर्टिकुलर डे के टॉपिक से रिलेटेड होंगे। यानी आज जो मैंने आपको पढ़ा दिया उससे रिलेटेड डी पी पी में सवाल होंगे, वो आपको सॉल्व करने पड़ेंगे। बड़ी बात नहीं है, कर लोगे आराम से, है ना। अच्छा, इनकेस किसी क्वेश्चन में फंस गए, कोई डाउट आ गया तो क्या करोगे, तो भाई उसके लिए भी मैं वीडियो सॉल्यूशंस बना रहा हूं। तो हर डी पी पी का एक वीडियो सॉल्यूशन मैं बनाता हूं, तो वो वीडियो सॉल्यूशन देखिए, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा फिर, ठीक है। इसके अलावा चैप्टर वाइज एम सी क्यूज, मैं डेफिनेटली आपको हर चैप्टर के कंप्लीशंस पे एम सी क्यू यानी कि प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराता हूं। प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको आइडिया देते हैं कि पर्टिकुलर चैप्टर से किस प्रकार के सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि यार friction, तो friction से कैसे सवाल आएंगे, कितनी वैरायटी के सवाल होंगे, वो सारी चीजें आप यहां पे कवर कर लोगे, वो मैं आपको कराऊंगा। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं कराऊंगा, लेकिन इसके अलावा भी और क्वेश्चंस अगर रह जाते हैं तो वो आप खुद से सॉल्व कीजिए, ठीक है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मैं आपको कराऊंगा, लेकिन यही फिर से बात रिपीट करूंगा कि मैक्सिमम क्वेश्चंस मेरी साइड से मैं करवा दूंगा, लेकिन इसके अलावा जो क्वेश्चंस रह जाते हैं वो आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम this आपके डाउट सॉल्विंग सेशंस होते रहेंगे, इसकी आप चिंता बिल्कुल भी मत करिए। आपके सारी समस्याओं का समाधान हम लोग देंगे। वीकली टेस्ट आपके बहुत जल्द शुरू हो जाएगा, तो इसके लिए आप बिल्कुल भी चिंता मत करो। ये सारी चीजें हम आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराते रहेंगे।
तो हमारी तरफ से हम अपना फुल एफर्ट्स दे रहे हैं, आपको बस फॉलो करना है, आपको बस इतनी सा काम करना है कि जो बातें मैं बोल रहा हूं वो बस सुनते चलो, उसके हिसाब से तैयारी करते चलो। अगर ये पूरा पैटर्न फॉलो कर लिया तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट है, इस बात की मैं गारंटी देता हूं आपको, ठीक है। तो बस इतनी सी बात है जो आपको फॉलो करनी है। और अभी पेन और पेपर लेके आ जाओ क्योंकि friction पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। तो friction पढ़ने से पहले मुझे एक बात बताओ, जब मैंने आपको फोर्स के टाइप्स के बारे में पढ़ाया था तो उसमें आपने सुना होगा कि यार फोर्स में हमने कॉन्टेक्ट फोर्स की बात करी थी, है ना। फोर्स के जब हम टाइप्स पढ़ रहे थे तो उसमें एक टाइप आया था कॉन्टेक्ट फोर्स। इस कॉन्टेक्ट फोर्स में मैंने आपको बताया था एक तो नॉर्मल रिएक्शन होता है, स्प्रिंग फोर्स भी इसी में आया था, टेंशन फोर्स भी इसी में ही आ गया था, है ना, याद आया कुछ? हाँ, तो सर यहां पे हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन आ रहा था, नॉर्मल फोर्स इसे कह रहे थे। इसके अलावा टेंशन है, स्प्रिंग फोर्स है, ये सारे फोर्सेस इसमें आते थे। तो बेटा इन सारे फोर्सेस के अलावा इन सारे फोर्सेस के अलावा एक और फोर्स कॉन्टेक्ट फोर्स की श्रेणी में आता है, वो होता है friction force, ठीक है। तो कॉन्टेक्ट फोर्स में हमारे पास है normal force, tension, spring force, जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। लेकिन आज एक और चीज हमें पता चली कि कॉन्टेक्ट फोर्स की कैटेगरी में एक और फोर्स होता है जिसको कि हम कहते हैं friction force. और मेरे बच्चे जब भी हम बात करेंगे फोर्स की तो हमारे दिमाग में क्या चलता है? जब भी मैं बात करूंगा फोर्स की तो मैं सोचता हूं कि यार इसका मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है और इसकी डायरेक्शन क्या हो सकती है। तो बिल्कुल friction force को देख के भी मेरे मन में यही ख्याल आया कि इसका मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है और इसकी डायरेक्शन क्या हो सकती है, यार कैसे पता करें। तो आज इस लेक्चर में हम यही चर्चा करने वाले हैं कि friction force के मैग्नीट्यूड को कैसे फाइंड किया जाए, उसके डायरेक्शन को कैसे फाइंड किया जाए। बड़ा सिंपल सा काम है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बता दूंगा सारी बातें। बेटा बड़ा एक सिंपल सा एक एग्जांपल कंसीडर करता हूं अपने डे टू डे लाइफ से। आपने देखा होगा कि अगर आपके पास एक कोई ब्लॉक है, गौर फरमाइएगा सभी लोग, अगर हमारे पास कोई ब्लॉक है जिसको कि एक सरफेस पे मैंने रखा गया है, इस ब्लॉक का मास अगर m है तो बेटा सीधी सी बात है इस पे फोर्स लगेगा mg नीचे की तरफ, इस पे लगेगा नॉर्मल ऊपर की तरफ, ये वाली बातें तो समझ आती है। अगर मैंने इस ब्लॉक के ऊपर एक फोर्स F लगाया और मैंने पाया कि ये ब्लॉक रेस्ट पे है, क्या इस ब्लॉक के ऊपर एक फोर्स F लगा दिया और मैंने देखा कि यार ये ब्लॉक तो आज भी रेस्ट पे है, तो इसको देख के क्या ख्याल आता है तुम्हारे मन में?
ये कोई ब्लॉक था जिसका मास m था, mg नीचे लग रहा है, नॉर्मल ऊपर लग रहा है। इस ब्लॉक के ऊपर मैंने एक फोर्स F लगाया, लेकिन क्या देखा, ब्लॉक तो रेस्ट पे आया अभी भी। फोर्स लगाने के बावजूद ये ब्लॉक रेस्ट पे है, तो फिर क्या ख्याल आता है तुम्हारे मन में? मतलब कि सर इस फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में भी कोई फोर्स लग रहा होगा जो कि इसको रोक रहा है। मेरे दिमाग में तो यही ख्याल आया कि यार इस पे फोर्स लगाया F, फिर भी ब्लॉक मूव नहीं कर रहा, मतलब कि कोई तो है यहां पे, कोई तो है यहां पे जो इस F को रोक रहा है, जो इस F को कैंसिल करने की कोशिश कर रहा है। तो वो कौन है सर? ना तो यहां कोई स्ट्रिंग है, है ना, कि टेंशन फोर्स हो जाता, ना तो कोई स्प्रिंग है कि स्प्रिंग फोर्स आ जाता है यहां पे, तो फिर क्या करें? ना तो कोई रस्सी है ना ही कोई स्प्रिंग है। अगर रस्सी होती तो समझते टेंशन लगा देते उधर की तरफ, अगर बेटा स्प्रिंग होता तो स्प्रिंग फोर्स लगा देते उधर की तरफ। तो फिर क्या करें? तो हमें यहां पे देख के ऐसी फीलिंग आई कि यहां पे कॉन्टेक्ट फोर्स का कोई टेंजेंशियल कंपोनेंट हो सकता है क्या? देखो ना यार, ये कॉन्टेक्ट में है क्या आपस में? बोलो ना जरा, क्या ये कॉन्टेक्ट में है ना? ये ब्लॉक और टेबल, ये ब्लॉक और ये सरफेस कॉन्टेक्ट में है, तो कॉन्टेक्ट में होने के कारण कॉन्टेक्ट का ही कोई टेंजेंशियल कंपोनेंट हो सकता है क्या जो इस फोर्स को अपोजिट कर सकता है, अपोज करेगा? Tangential component of contact force. So contact force का जो टेंजेंशियल कंपोनेंट होता है क्या वो लग सकता है यहां पे? बोलो ना यार। ना तो कोई रस्सी की टेंशन लग रहा होता, ना ही कोई स्प्रिंग है कि स्प्रिंग फोर्स लग रहा होता। फिर सोचा मैंने, मैंने बोला यार देखो ये फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है, तो कोई फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लगना चाहिए तभी तो बात बनेगी। तो फिर घूम फिर के हमारा दिमाग कॉन्टैक्ट फोर्स पे ही आता है। हमने बोला ये बॉक्स और ये जो सरफेस है कॉन्टैक्ट में है, कॉन्टैक्ट में होने की वजह से यहां दो फोर्स आते हैं, एक तो है नॉर्मल वाला जो कि है परपेंडिकुलर टू the surface, और एक फोर्स है sir tangential component of the contact force, जिसको कि क्या कहेंगे प्यार से friction, जिसको कि हम प्यार से क्या कहते हैं बेटा, friction कहते हैं। तो जब भी आप किसी रफ सरफेस पे, है ना, यहां पे अब हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल लाइफ में आ रहे हैं बेटा, प्रैक्टिकल लाइफ में स्मूथ सरफेस बहुत कम जगहों पे मिलती है, रफ सरफेस की बात करते हैं ना। तो अगर हम बात कर रहे हैं रफ सरफेस की, तो वहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स का एक टेंजेंशियल कंपोनेंट आता है जिसको कि friction कहते हैं, और ये friction क्या कर रहा था, इस बॉक्स को मूव करने से रोक रहा था।
तो यहां पे अगर इसको मैं गौर फरमाऊं और जरा इसका डायग्राम दोबारा बनाऊं तो ये रहा ब्लॉक, कांटेक्ट में होने की वजह से ड्यू टू the contact यहां पे दो टाइप के फोर्सेस मिल रहे हैं। पहला फोर्स जो कि कांटेक्ट के नॉर्मल कंपोनेंट है, component of contact force, normal component of the contact force, इसको नॉर्मल रिएक्शन कहते हैं ना बेटा। और एक यहां पे लगेगा tangential component of the contact force, it's a tangential component of contact force. इसको क्या कहते हैं? Friction. इसको क्या कहते हैं? Friction. इसको क्या कहते हैं? नॉर्मल फोर्स या फिर नॉर्मल रिएक्शन, जो तुम्हें बोलना है बोलो। तो मेरे बच्चे, क्या ये friction का और नॉर्मल रिएक्शन का अगर रिजल्टेंट बनाने की कोशिश की जाए तो क्या वो रिजल्टेंट कुछ इस प्रकार से बनेगा? हाँ कि ना? क्या नॉर्मल फोर्स का और friction का एक रिजल्टेंट बनाया जाए तो क्या वो रिजल्टेंट यहां पे आएगा? और क्या ये रिजल्टेंट क्या ये रिजल्टेंट कहलाएगा कॉन्टैक्ट फोर्स? बोलो ना, अरे बोलो ना, क्या ये कॉन्टैक्ट फोर्स कहलाएगा? तो क्या बोले कि भैया जब भी हम किसी डब्बे को ऐसे धक्का मार के चलाने की कोशिश करते हैं और अगर डब्बा नहीं चला तो फिर देख के सोचते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि डब्बा नहीं चला। फिर हम सोच विचार किए, सोच विचार करने के बाद पता चला कि यार यहां पे कांटेक्ट है। ध्यान से देखो, यहां पे कांटेक्ट है, कांटेक्ट के परपेंडिकुलर एक कंपोनेंट होता है जिसको कहते हैं नॉर्मल फोर्स। कांटेक्ट है, नॉर्मल फोर्स एम जी को बैलेंस कर देता था, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है। लेकिन जो फोर्स आप लगा रहे थे, आपके फोर्स को किसने बैलेंस किया? एम जी को तो चलो नॉर्मल ने बैलेंस कर दिया एक बारी के लिए, लेकिन आपने जो फोर्स लगाया उसको किसने बैलेंस किया? आपके लगाए हुए फोर्स को friction ने बैलेंस किया। आपके लगाए फोर्स को किसने बैलेंस किया? Friction ने बैलेंस किया। तो आपको यह बात तो समझ आती है कि अगर मैं बोलूं कि what is the contact force, तो contact force is actually the resultant of normal reaction and the friction force. Friction force को छोटा एफ से डिनोट करेंगे, friction को छोटे एफ से डिनोट करना, ठीक है। तो friction को हम क्या करेंगे? छोटा एफ से डिनोट करेंगे।
समझते हो बात को? समझते हो क्या हो रहा है यहां पे? कुछ नहीं भाई, सीधी सी बात है, डब्बा रखा है टेबल पे, डब्बे पे फोर्स लगाया, देखा डब्बा तो मूव नहीं कर रहा, तो मतलब कोई अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा होगा, तो वो फोर्स क्या है? friction है। वो फोर्स क्या है? friction है। सही है, सही है ना? अरे हाँ ना। यहां पे देखो, यहां पे एक बड़ा सा ब्लॉक है, उसके ऊपर एक छोटा सा ब्लॉक है, ये ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक बी है। ब्लॉक बी पे फोर्स लगाया, अगर मेरे बच्चे ए और बी के बीच में friction नहीं होगा तो क्या होगा? अगर ए और बी के बीच में friction होगा तो क्या होगा, और अगर friction नहीं होगा तो भी क्या होगा? सीधी सी बात है सर, अगर यहां पे ए और बी के बीच में friction है, अगर यहां पे friction होगा तो मेरे बच्चे उस केस में ये दोनों ब्लॉक्स साथ में चलेंगे। सोचो ना, जैसे तुमने देखा होगा जब कहीं पे जाते हो ना लंबे ट्रैवलिंग के लिए, तो गाड़ी के ऊपर सामान बांधते हैं ना, हाँ, तो अगर आप सामान ना बांधो तो क्या होगा, गाड़ी आगे चली जाएगी, सामान पीछे रह जाएगा। आपने सामान को बांध दिया तो अब जितना गाड़ी आगे जाएगी उतना सामान आगे चलता जाएगा। तो friction की भी वही कहानी है। जैसे मानो friction पता है क्या करता है, friction ऐसा करता है कि इस ए वाले को बी के साथ चिपका देता है। मानो ए को बी के साथ बांध दिया हो, अब बी के ऊपर फोर्स लगाया, बी अगर आगे जाता है with an acceleration of A, तो ये ए वाला ब्लॉक भी आगे जाएगा with the same acceleration of A. B वाला ब्लॉक अगर आगे जाता है with an acceleration of A, तो ए वाला ब्लॉक भी आगे जाएगा with an acceleration of A. और अगर यहां पे friction नहीं होता तो क्या करते? अगर यहां पे friction नहीं होता तो क्या होता सर? वही बी वाला ब्लॉक ए वाला ब्लॉक, अगर friction नहीं होता तो ये बी वाला ब्लॉक आगे चला जाता और ए वाला ब्लॉक नीचे गिर जाता। सोचो ना कितना अजीब सा लगेगा कि अगर शादी में दूल्हा जो बारात में जाता है उसके वो देखा तो घोड़े के ऊपर वो सब पैक करके रखते हैं, बिल्कुल है ना, पैर टिकाने की भी जगह होती है, बढ़िया एकदम ग्रिप बननी चाहिए, friction वगैरह बढ़िया मस्त होना चाहिए। अच्छा अगर friction ही नहीं होता तो क्या होता है? जैसे ही घोड़ा आगे की तरफ जाता वो दूल्हा गिर जाता नीचे वहां पे, है ना। तो जैसे अपनी गाड़ियों में भी तो ऐसे होता है, कहीं पे भी तुम जाओगे, है ना, बेइज्जती वाली बात नहीं है बहुत ज्यादा, इसीलिए उसकी ग्रिप बहुत अच्छी बनाते हैं ताकि बेइज्जती ना हो जाए, ऐसे फिर पता चले वो सब देखा ना वो पैर वगैरह, कभी ट्राई किया हॉर्स राइडिंग वगैरह ट्राई किया होगा तुम लोगों ने, तो उसमें देखा होगा ऐसे पैर पूर टिकाने की जगह होती है, बैठने के लिए भी एक ऐसा कर्व सा पार्ट बनाते हैं पूरा बैठने के लिए भी, बढ़िया एकदम friction मेंटेन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई पता चले घोड़ा तो आगे चल जाए तुम नीचे गिर जाओ वहां पे, है ना, तो ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए, इसलिए हम बहुत सारी चीजों को मेंटेन करके रखते हैं। तुमने देखा होगा ट्रैवलिंग के टाइम पे गाड़ी के ऊपर सामान रखते हैं, फिर उसको बांधते हो तुम लोग, क्यों बांधते हो? ताकि वो सामान गिरे ना। अब गाड़ी जितने एक्सेलरेशन से आगे चलेगी सामान भी उतने एक्सेलरेशन से आगे चलता है।
अच्छा मानो अगर यहां पे सामान को नहीं बांधा होता तो सर गाड़ी आगे चल जाती, ये सारा सामान नीचे गिर जाता फिर, है ना। तो एक चीज समझ आ रही है, एक चीज समझ आ रही है कि कभी तो friction, कभी तो friction मोशन को रोक देता है, कभी तो friction मोशन को रोक देता है और कभी friction मोशन करवा देता है। क्या बात समझ आ रही है यहां से कि friction कभी तो मोशन को रोक देता है और कभी तो मोशन को प्रोवाइड भी करा देता है, मोशन करा देता है। मतलब समझ नहीं है, मतलब ऐसा है कि तुमसे स्टेटमेंट देख के पूछेगा does friction opposes the motion, मना कर देना। क्या friction हमेशा मोशन को अपोज करेगा? मेरी अंग्रेजी ज्यादा अच्छी नहीं है, देख लेना। सवाल ऐसा पूछता है वो, क्या friction हमेशा मोशन को अपोज करेगा? तो क्या बोलोगे, यस और नो? यस और नो, क्या बोलते हो तुम लोग? क्या friction हमेशा मोशन को अपोज करेगा? मैंने बोला नहीं भैया, ऐसा नहीं होता, हमेशा मोशन को अपोज नहीं करता है, कभी कभार वो friction मोशन करा भी देता है, कभी कभार वो friction मोशन करा भी देता है। अगर यहां पे सबको बांध दिया जाए, है ना, यहाँ पे अगर friction बढ़िया वाला हो तो क्या होगा बेटा, ये सारे बॉक्स मूव करने लग जाएंगे। हॉर्स राइडिंग में भी तो ऐसे ही होता है बेटा, है ना, friction बढ़िया होगा तो तुम घोड़े के साथ आगे जाते हो, नहीं तो फिर क्या होगा, गिर जाओगे तुम तो। हाँ, तो friction डज not, ऐसा नहीं होता है बेटा ना, does the friction always opposes the motion, so no, ऐसा नहीं होता है भाई। friction जो है अपोज करता है रिलेटिव मोशन का, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये लिख लेना इसमें, friction sometimes provides motion as well, provides motion. तो ऐसा नहीं कि friction हमेशा मोशन को अपोज ही करता है, वो मोशन प्रोवाइड भी करता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है फिर सिचुएशन पे। तो क्या अपोज करता है फिर friction? तो यहां पे एक लाइन लिखने वाला हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, जरा गौर फरमाइएगा। Friction opposes relative motion, friction opposes relative motion. ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है बेटा। ऐसा क्या महत्व है इस लाइन का?
Friction चाहता है कि रिलेटिव मोशन ना हो, बाकी मोशन मोशन तुम देखते रहो, लेकिन मैं बस इतना सा चाहूंगा कि रिलेटिव मोशन ना हो। कैसे? देखो भाई, पहली बात तो रिलेटिव मोशन का कॉन्सेप्ट तुम जानते ही हो। जैसे कि हमसे बोला यहाँ पे एक बस है भाई साहब, बोलो जरा, यहाँ पे एक बस है, ये बस आगे जा रही है टेन किलोमीटर्स पर आवर से, है ना। यहाँ पे एक गाड़ी है, गाड़ी आगे की तरफ जा रही है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से, तो क्या इनका रिलेटिव मोशन हो रहा है बेटा? बिल्कुल सर, इनका रिलेटिव मोशन हो रहा है एंड इनकी एक रिलेटिव वेलोसिटी भी होगी, ये बस ये कार। तो velocity of bus with respect to car is the velocity of bus minus velocity of car, it will be your ten minus का ट्वेंटी माइनस का टेन किलोमीटर पर आवर। तो कार के लिए ये बस पीछे जा रही है, बट अगर वही बात करूं velocity of car with respect to bus, तो velocity of car minus velocity of bus यानी कि ट्वेंटी माइनस का ten, it will be your plus का टेन किलोमीटर पर आवर। तो कार के लिए ये बस पीछे जा रही है और बस के लिए कार आगे जा रही है। रिलेटिव मोशन की बातें तो जानते ही हो तुम लोग, है ना। तो अगर एक दूसरे के रेस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन हो रहा है, क्या यहाँ पे ये दोनों गाड़ी और ये बस एक दूसरे के रेस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन कर रहे हैं? कार के रेस्पेक्ट में बस पीछे जा रही है, बस के रेस्पेक्ट में कार आगे जा रही है। अच्छा, कोई ऐसा सिचुएशन हो जाता है जहां पे दोनों सेम स्पीड से चलती, तो क्या कोई रिलेटिव मोशन होता क्या मेरे बच्चे? क्या इन दोनों के बीच में कोई रिलेटिव मोशन हो पाता अगर दोनों सेम स्पीड से चलते तो? बस जा रही है टेन किलोमीटर पर आवर से, कार भी चल रही है टेन किलोमीटर पर आवर से, और अगर ऐसी बात है तो there will be no relative motion. तो velocity of bus with respect to car zero, velocity of car with respect to bus zero. तो यार ये सारी बातें तो पता ही है तुम्हें रिलेटिव मोशन वाली, है ना, ये तो सारे ज्ञान तुम प्राप्त करके आए हो बढ़िया तरीके से। तो अगर ये ज्ञान तुम्हारे पास है तो बस इसी ज्ञान का इस्तेमाल करना है और friction में इसको लगाना है। लाइन बड़ी शानदार बोली गई है, कहा गया है कि जो friction होता है it opposes the relative motion. कैसे कैसे सर, कैसे समझाओ जरा, इलेबोरेट करो इसको। आओ जरा इधर देखते हैं। हमारा जो केस था वो क्या बोल रहा था बेटा, ये यहां पे एक डब्बा है, डब्बा रखा हुआ है सरफेस पे, डब्बे पे लगाया फोर्स एफ। बेटा जब डब्बे के ऊपर आपने फोर्स एफ लगाया तो डब्बा क्या चाहेगा कि सर मेरे ऊपर तो फोर्स लगा है, मुझे जाने दो। यही होता है, अरे यही तो होता है ना, डब्बे के ऊपर फोर्स लगा है, डब्बे ने बोला भाई साहब देखो सीधी सी बात है, हम पे लग चुका है फोर्स, अब हम ना रुकने वाले, हम तो जाएंगे जाएंगे। तो ये डब्बा आगे मोशन करने की कोशिश करता है, तो डब्बा क्या हो रहा है, आगे जा रहा है, मोशन हो रहा है इस डब्बे का इस तरफ।
अब आप बात करो with respect to the ground, तो मेरे बच्चे ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, ग्राउंड जब देखेगा डब्बे को तो ग्राउंड को क्या लगेगा, अच्छा ये ग्राउंड, ये डब्बा, डब्बा आगे जा रहा है, समझो बात को, ये ग्राउंड, ये ग्राउंड, ये बॉक्स, बॉक्स आगे जा रहा है, तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बॉक्स आगे जा रहा है, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बॉक्स आगे जा रहा है और बॉक्स के रेस्पेक्ट में ग्राउंड पीछे जा रहा है। सोचो ना, ये ग्राउंड, ये बॉक्स, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बॉक्स आगे जा रहा है और बॉक्स के रेस्पेक्ट में ग्राउंड पीछे जा रहा है। हो रहा है रिलेटिव मोशन इनके बीच में? हाँ sir, there is a relative motion, there is a relative motion, there is a relative motion between the block and the ground, between block and the ground. और friction का काम यही है कि वो इस रिलेटिव मोशन को अपोज करे। हाँ, तो यहां पे एक रिलेटिव मोशन हो रहा है डब्बे के और ग्राउंड के बीच में। तो भैया friction जो कहता है ना, वो कहता है देखो भाई तुम तो मुझे विलन समझते हो, तुम्हें तो ऐसा लगता है कि हमारा काम मोशन रोकने का है, पर समझो हम इतने बुरे नहीं है जितना तुम सोचते हो। हमारा काम तो बस इस रिलेटिव मोशन को अपोज करने का है, ना कि मोशन अपोज करने का। अभी तक की कहानी में यही होता है कि हमें लगता है friction आ जाता है मुंह उठा के मोशन अपोज कर देता है। भाई यार friction मोशन अपोज नहीं कर रहा, हमेशा थोड़ी करता है मोशन अपोज। बेचारे को बुरा बनाया गया है, वो असल में बुरा नहीं है, वो तो रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। यहां पे देखो ना, डब्बे और ग्राउंड के बीच में क्या हो गया, रिलेटिव मोशन हो गया ना, तो यहां friction लग जाएगा। रिलेटिव मोशन कैसे, डब्बा आगे जा रहा है, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में डब्बा आगे जा रहा है, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में डब्बा आगे जा रहा है, तो डब्बे के ऊपर friction लगेगा ऐसा पीछे की तरफ। डब्बे के ऊपर क्या हो जाएगा, friction लगेगा ऐसे पीछे की तरफ। तो आप समझ रहे होंगे ना बात को कि friction बुरा नहीं है, उसको बुरा बनाया गया था, मोशन अपोज नहीं कर रहा था, रिलेटिव मोशन को अपोज कर रहा था। तो ये वाली बातें उम्मीद करता हूं समझ आ रही होगी। तो यहां से नोट करना शुरू करो कहानी को, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई छाप लिया, इधर आ जाओ, ये भी लिख लो। उम्मीद करता हूं समझ आ रही होगी बातें। friction हमेशा मोशन को अपोज नहीं करता। अरे तुमने खामखा friction को विलन बना दिया यार, नहीं है वो विलन, नहीं है बुरा वो, वो तो मोशन को सपोर्ट भी कर रहा है। देखो ना, मोशन को सपोर्ट कर रहा है वो। तो friction हमेशा मोशन को अपोज करेगा, ऐसी बात बहुत गलत होती है। हाँ, कभी मोशन को अपोज करता है, कभी मोशन को सपोर्ट करता है, वो डिपेंड करता है सिचुएशन पे। <clears throat> लिख लो ये सारी बातें।
लिख लिया सभी ने? यहां पे आओ, ये लो लिख लो। तो आपने देख लिया ना, बॉक्स और ग्राउंड के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा था, बॉक्स और ग्राउंड के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा था, तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बॉक्स आगे जा रहा था, तो friction कहां लगेगा? पीछे की तरफ लग जाएगा। ठीक है, यहां पे आओ, एक बड़ा सा ब्लॉक है, एक बड़ा सा ब्लॉक है, उसके ऊपर एक और ब्लॉक है, यहां से फोर्स लगाया। चलिए भाई, अगर ये ब्लॉक साथ में चल रहा है तो बताओ friction किस डायरेक्शन में लगेगा? यहां पे बोला है both blocks are moving together, both blocks move together, both blocks move together, दोनों डब्बे साथ साथ चल रहे हैं, तो बताओ भाई friction कहां लगेगा? सर सीधी सी बात है, यहां पे रिलेटिव मोशन का कॉन्सेप्ट लगाते हैं। As per the concept of the relative motion हम जानते हैं, अच्छा नाम तो दे दो, ऊपर वाला ए नीचे वाला बी, और रिलेटिव मोशन के हिसाब से देखा जाए बी पे लग रहा है फोर्स, बी कहां जाएगा? आगे जाएगा। बेटा अगर बी को, अगर ए के रेस्पेक्ट में बी को देखें तो ए के रेस्पेक्ट में बी को देखा, या फिर ऐसे सोचो बी के ऊपर लगा फोर्स, बी जा रहा है आगे, बेटा बी आगे जा रहा है तो बी के रेस्पेक्ट में ए पीछे जा रहा है क्या? देखो ना, बी पे लगा फोर्स, बी क्या कर रहा है? आगे जा रहा है, बी के रेस्पेक्ट में ए पीछे जा रहा है, पीछे जा रहा है, पीछे जा रहा है, तो वो ए के ऊपर एक frictional force लगाएगा। तो ए वाला जो ब्लॉक है बी के रेस्पेक्ट में वो कहां जा रहा है? ए वाला ब्लॉक बी के रेस्पेक्ट में पीछे जा रहा था, तो ए पे friction लगेगा आगे की तरफ, ए पे friction लगेगा आगे की तरफ। अच्छा, ए के रेस्पेक्ट में बी वाला ब्लॉक आगे जा रहा है, ए के रेस्पेक्ट में बी वाला ब्लॉक कहां जा रहा है? आगे जा रहा है। ए ने बी को देखा, उसके लिए वो आगे जा रहा है, तो यहां पे बी पे friction लगेगा पीछे की तरफ। तो friction ना रिलेटिव मोशन को अपोज कर रहा है, friction रिलेटिव मोशन को अपोज कर रहा है। I hope you समझ रहे हो ये सारी बातें, तुम लोग समझ आ रही होगी। तो ये सब लिखना है तो लिखना है तो लिख सकते हो, तुम्हारी इच्छा श्रद्धा हो तो, है ना। बाकी फिर हम आगे बढ़ते हैं। हो गया, चलो हाँ जी, तो आओ फटाफट से मेन मुद्दे पे। क्या बोला क्या? If we slide और टू स्लाइड, है ना, if we slide और try to slide a body over a surface, the motion is resisted by a bonding between the body and the surface. क्या हो रहा है? बॉडी और सरफेस के बीच एक बॉन्डिंग बन रही है, और ये बॉन्डिंग जो है वो क्या कर रहा है? मोशन को अपोज कर रहा था। तो ये जो रेजिस्टेंस है इसी को क्या कहा बेटा? The resistance is represented by a single force which is called as the friction force.
जैसे कि तुम अपने घर पे जब दिवाली वगैरह में सफाई वगैरह करते हो तुम लोग, या फिर ऐसे भी सफाई करते हो घर पे, तो कभी टेबल कुर्सी खिसकाई होगी। तो जब आप टेबल या कुर्सी को खिसकाते हो तो यहां पे टेबल और ग्राउंड के बीच में, टेबल और ग्राउंड के बीच में मेरे बच्चे यहां पे एक बॉन्डिंग हो जाती है। ऑब्वियसली बात है सर, बॉन्डिंग बनेगी सही जब ये जो सोफा है, सपोज करो ये सोफे की बात करते हैं हम लोग, ये जो सोफा है इतने समय से, ये जो सोफा है इतने समय से ग्राउंड के साथ था कांटेक्ट में, ये सोफा इतने समय से ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में था, और जब तुम किसी के साथ लंबे समय के कांटेक्ट में होते हो तो एक बॉन्डिंग बन जाती है। ये सोफा जो है ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में था काफी समय से, ये सोफा जो है ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में था काफी समय से, तो क्या हुआ, इनके बीच एक बॉन्डिंग बन गई। अब क्या हुआ, यहां से कोई और आया जिसने फोर्स लगाया, यहां से कोई और आया जिसने फोर्स लगाया, जिसकी वजह से अब क्या हो रहा है बेटा, ये सोफा आगे जाना चाहता है, हैं? यहां से आया कोई, इसने फोर्स लगाया है, अब ये सोफा मूव ऑन करना चाहता है, लेकिन इसको मूव ऑन करने से कौन रोक रहा है, ये बॉन्ड रोक रहा है। तो ये बॉन्डिंग क्या है बेसिकली, friction है। ये बॉन्डिंग क्या है बेसिकली, friction है। सर ये आपने बात तो सोफे में बताई है, लेकिन कुछ कुछ हमारी कहानी की तरह है, है ना। हम भी थे किसी के साथ ज्यादा टाइम से कांटेक्ट में थे तो एक बॉन्डिंग बन गई थी, लेकिन फिर कोई और आया, फिर उसको मूव ऑन होना पड़ा, उसको आगे जाना था, लेकिन हम उसको रोक रहे थे, है ना। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, होता है, सबके साथ होता है ये, मुझे छोड़ के <clears throat> जरूरी भी है पर। Anyways, the force of friction, the force of friction is parallel to the surface and opposite to the direction of the uh, intended motion. बेटा यहाँ पे friction force होगा, surface के parallel होगा और opposite to the direction हो जाएगा, ठीक है। ये सारी बातें आपको पता है। इसको अगर मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअली समझूं तो यार सीधी सी बात है, वहां से फोर्स लगा, फोर्स लगने से सोफा आगे जाना चाहता था, वहां से फोर्स लगा, फोर्स लगने की वजह से ये जो सोफा है मेरे बच्चे वो आगे की तरफ जाना चाहता है, वो मोशन इस डायरेक्शन में करना चाहता है। और ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में जब सोफा आगे जाता है तो सोफे पे frictional force क्या पीछे की तरफ लग जाएगा? ग्राउंड के रेस्पेक्ट में सोफा आगे जा रहा है तो सोफे पे frictional force पीछे की तरफ लग जाएगा। बस इतनी सी बात है। तो परिभाषा अगर तुम्हें एग्जाम में लिखनी हो, है ना, जैसे जेई के एग्जाम में तो पूछेगा नहीं आपसे डेफिनेशन, बट स्कूल एग्जाम्स में अगर डेफिनेशन वगैरह लिखनी हो तो ये लिख देना जाके।
ये लिख देना जाके, समझ रहे हो ना बात को। नाउ कुछ चंद ऐसे एग्जाम्पल जो आपने अपने रोजमर्रा की जिंदगी में देखे होंगे जो friction पे बेस्ड होते हैं, जैसे कि एक फुटबॉल जो कि चल रही होती है आगे की तरफ, लुढ़कती हुई जाती है ना आगे, रोल कर रही है, रोल कर रही है, कुछ समय के बाद ये फुटबॉल जाके रुक जाती है। क्यों? Friction की वजह से। एक बॉल है बेटा, ये रोल करती हुई आगे गई, कुछ समय के बाद ये बॉल जाके रुक गई, क्यों? friction की वजह से। तुम भी जानते हो कि बर्फ पे फिसलना आसान है as compare to the ground, है ना। खाली मैदान होगा तो वहां पे हम नहीं फिसल सकते, लेकिन बर्फ पे फिसलना आसान है। क्यों? क्योंकि सर यहां पे friction की वैल्यू कम होती है। friction होता है यहां पे, लेकिन friction कम है। यहां पे friction है लेकिन ये friction ज्यादा है, और जब friction ज्यादा होता है तो यहां पे ज्यादा अपोजिशन होगा रिलेटिव मोशन पे। अगर friction ज्यादा है तो यहां पे देखो बेटा, ये बालक का मोशन कहां आगे की तरफ हो रहा था, बालक का मोशन कहां हो रहा है आगे की तरफ, तो friction कहां लगना चाहिए था, ऐसा पीछे की तरफ। लेकिन यहां पे जो friction है ये ज्यादा है, friction ज्यादा होने की वजह से अपोजिशन ज्यादा होता है। इधर भी देखो, ये बालक का मोशन आगे की तरफ हो रहा है, friction कहां लग रहा है पीछे की तरफ, लेकिन ये friction जो है वो कम है, तो यहां पे ये बहुत इजीली मूव करेगा, लेकिन वहां पे वो बालक को बहुत समस्या आएगी फिसलने में, ठीक है। और हो सकता है कि कुछ समय के बाद वो बालक ऐसे आगे की तरफ ऐसे आके गिर जाए, है ना, होता है ना ऐसे पहाड़ी पे ऐसे फिसलते फिसलते जाते हो, फिर पता चलते बाद में लुढ़कते हुए चल जा रहे हैं ना, तो ऐसा भी हो सकता है, not a big deal. समझते हो ना friction को? friction को समझते हो ना? अच्छा है ना friction, विलन तो नहीं है ना? हाँ। कॉज ऑफ friction, भाई friction की अलग अलग वजहें लोगों ने डिफाइन करी। कुछ पुराने जमाने में लोगों ने बोला कि भाई friction क्योंकि एक रफ सरफेस पे होता है। पुराने लोगों की धारणाएं थी, उन्होंने कहा क्योंकि friction जो है एक जब होगा तो वो रफ सरफेस पे होगा, और आपने तो देखा ही होगा रफ सरफेस कभी ऐसे नहीं बनती, रफ सरफेस बनती ऐसे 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 करके, है ना। तो कहते हैं भैया कि जो friction होता है वो तभी लगेगा जब आप ऑब्जेक्ट को रफ सरफेस पे मूव कराओगे। अगर कोई भी बॉक्स किसी रफ सरफेस पे मूव करेगा तो ही friction आएगा। तो बेटा friction को सॉरी रफ सरफेस को बनाना है तो ऐसे तो नहीं बना सकते, उसके लिए ऐसे ही बनाते हैं। तो किसी भी सरफेस को जब आप ऐसे जूम करके देखोगे, किसी भी सरफेस को देखो बेटा, यहां पे बॉक्स और ये ग्राउंड कांटेक्ट में आ रहे क्या? यहां पे बॉक्स और ये ग्राउंड, बॉक्स और ये ग्राउंड, बॉक्स और ये ग्राउंड कांटेक्ट में आ रहे हैं क्या? तो जब ये बॉक्स और ये ग्राउंड कांटेक्ट में आते हैं तो इस पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे, इस कांटेक्ट को जब मैंने जूम करके देखा, इसको हमने क्या किया बेटा, जूम कर लिया।
क्या जूम इन बोलते हैं ना इसको, है ना, जूम इन मतलब बहुत ज्यादा एक्सपेंड करके देखा। तो अगर इस पॉइंट पे हमने इसको एक्सपेंड करके देखा तो हमें ये रफ सरफेस दिखने लगी। तो आपको पता है जो आपको स्मूथ सरफेस दिखती है ना, जब उसको जूम करके देखोगे तो वो भी रफ होती है। तो ऐसे कोई आइडियल वाला जब हम बोलते हैं ना कि भाई बहुत ज्यादा आइडियल बॉडी जो कि एकदम स्मूथ है, नहीं होती, थोड़ा बहुत रफनेस रहता ही है। तो यहां पे भी दिखने में तो हमें स्मूथ लग रहा था, लेकिन जब हमने इसको जूम करके देखा तो ये पता चला कि ये तो रफ सरफेस है। और बेटा जब ये रफ सरफेस है तो यहां पे बॉक्स का रफ सरफेस, ये बॉक्स है बेटा और ये ग्राउंड है, तो इन दोनों सरफेसेस के बीच में होती है बेटा इंटरलॉकिंग। यहां पे ये क्या हो रहा है बेटा, इंटरलॉकिंग हो रही है। Interlocking is something like this. अपने एक हाथ की फिंगर्स को ऐसे लीजिए, एक हाथ की फिंगर्स को ऐसे लीजिए और इनको आपस में इंटरलॉक कर दीजिए। अब मोशन करने की कोशिश करो, नहीं हो पाएगा। इजीली मूव कर रहे थे अपने हाथ, इजीली मूव कर रहे थे, जैसे आपने इसको इंटरलॉक किया, इंटरलॉक करने के बाद अब ये मूव नहीं कर सकते। तो यहां पे भी ऐसे ही हो रहा था बेटा, इसका रफ सरफेस और ग्राउंड का रफ सरफेस ये आपस में ऐसे सर, ऐसे था, ये आपस में इंटरलॉक हो गया। देखो ये इंटरलॉक हो गया आपस में। अब ये मूव करने की कोशिश करी, बॉक्स को मूव कराने की कोशिश करी, नहीं हो रहा है सर। तो कुछ लोगों का कहना है, मतलब देखो अलग अलग ओपिनियंस थे, तो पहले के ओपिनियन में यही बात बोली गई थी कि कोई भी सरफेस को जब आप देखोगे तो आप पाओगे कि वो सरफेस रफ होती है। तो जब ये रफ सरफेस को देखा तो बॉक्स का सरफेस और ग्राउंड का सरफेस, इनके बीच में होगी आपस में इंटरलॉकिंग। और जब इनके बीच में इंटरलॉकिंग हो गई ना, और अब बॉक्स को मूव कराओ, बॉक्स के ऊपर फोर्स लगाओ इधर की तरफ, लगा दिया सर, तो बॉक्स मोशन कहां करना चाहेगा, इस तरफ सर। लेकिन बॉक्स इधर जाना चाहता है, किसने रोक लिया? बॉक्स कहां जाना चाहता है, आगे की तरफ, किसने रोका? इंटरलॉकिंग ने। इसी फोर्स को उन्होंने कहा कि भैया यही है हमारा क्या, friction. इसी को उन्होंने क्या कहा बेटा, friction. तो पहला जो यहां पे कॉज कहते हैं friction का, वो friction का कॉज ये है कि भाई किसी भी सरफेस को जब जूम करके देखोगे तो आप पाओगे कि वहां पे इंटरलॉकिंग्स हो रही है। किसी भी सरफेस को जब आप जूम करके देखोगे तो आप पाओगे कि यहां पे क्या हो रही है, इंटरलॉकिंग्स हो रही है, और इन्हीं इंटरलॉकिंग को उन्होंने friction का नाम दिया गया। ठीक है, तो because of the interlocking अब यहां पे बॉक्स और ग्राउंड का रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है, है ना। So because of this of this There is no there is no relative motion between block and ground, relative motion between box या ब्लॉक एंड बॉक्स ही लिख लेते हैं यार, जगह नहीं बची, बिटवीन बॉक्स एंड ग्राउंड। तो बॉक्स और ग्राउंड के बीच में इंटरलॉकिंग होने की वजह से अब इनमें कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है। तो यहां पे friction की वजह बोली गई कि भैया सरफेसेस के बीच में इंटरलॉकिंग होती है। ये पुराने लोगों का विचार था, जब तक ये एटम्स मॉलिक्यूल की बातें हमें इतनी ज्यादा पता नहीं थी, है ना। फिर क्या हुआ, थोड़ा का लोगों को पता चला, मॉलिक्यूल्स के बारे में जानने लगे, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के बारे में जानने लगे, तो लोगों के विचार भी बदलने लगे इस पे फिर, है ना। तो ये तो अपने पुराने ओल्ड व्यू हो गया। अब फिर मॉडर्न व्यू आया। मॉडर्न व्यू वाले बोलते हैं कि भाई साहब बेसिकली होता यूं है कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स हम जान चुके हैं अब, है ना, जिसके हिसाब से हम जानते हैं कि मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाला फोर्स होता है, है ना। अब क्या हुआ कि ऊपर की तरफ तो बॉक्स था, नीचे की तरफ ये ग्राउंड था। तो क्या हुआ ना कि जो बॉक्स के मॉलिक्यूल्स थे और जो ग्राउंड के मॉलिक्यूल्स थे उनके बीच में लगने लगा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। तो ये बॉक्स के मॉलिक्यूल, ये ग्राउंड के मॉलिक्यूल, दोनों के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लगा। बॉक्स के मॉलिक्यूल्स और ग्राउंड के मॉलिक्यूल्स दोनों के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लगने लगा। बॉक्स का मॉलिक्यूल और ग्राउंड का मॉलिक्यूल दोनों के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लगा, जिसकी वजह से एक दूसरे की तरफ चिपके रहते बिल्कुल। अब अगर आप बॉक्स को मोशन कराना चाहोगे इधर की तरफ, अगर आप बॉक्स को मोशन कराना चाहोगे इधर की तरफ, तो because of this intermolecular force यहां पे बॉक्स के और ग्राउंड के बीच में कोई रिलेटिव मोशन नहीं होगा। सो यहां पे no relative motion, no relative motion between box and ground. Box और ग्राउंड के बीच में कोई भी, बॉक्स और ग्राउंड के बीच में कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है due to, because of, because of, because of, because of intermolecular forces. यही होती है ना कहानी बेटा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की, कि भैया वो एक दूसरे को दूर नहीं भेज सकते, वो एक दूसरे को दूर नहीं जाने देते। टेंशन में भी तो ऐसा हो रहा था, रस्सी में भी तो ये हो रहा था, रस्सी को पकड़ के खींचा तो मॉलिक्यूल्स दूर होने लगे, पर वो दूर नहीं जाना चाहते, तो क्या होता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स लगाते हैं। तो यहां पे भी हुआ, बॉक्स को मोशन कराने की कोशिश करी, लेकिन ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स नहीं, मना कर दिया उन्होंने, बोला हम नहीं जाने देंगे। तो ये मॉडर्न व्यू है, लोगों को मॉलिक्यूल्स के बारे में पता चला, लोगों को इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के बारे में पता चला, तो उन्होंने बोला कि भाई देखो ठीक है, आपका वो कॉन्सेप्ट भी बुरी बात नहीं है, हम नहीं मना करेंगे कि ये गलत है, ये भी सही है, इंटरलॉकिंग भी होता है। बाकी उन्होंने ये कॉन्सेप्ट भी दिया, बोला कि भाई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस भी कहीं ना कहीं इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
So I hope you are getting my point बेटे, है ना। तो यहां पे कोई रिलेटिव मोशन नहीं हो पा रहा है, क्यों? इंटरमॉलिक्यूलर। अब जब रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा तो वो कौन रोकता है रिलेटिव मोशन को? friction. तो ये friction की वजह क्या बोली उन्होंने? इंटरमॉलिक्यूलर। तो friction की वजह क्या है यहां पे? Intermolecular forces. यहां friction की वजह क्या है? इंटरलॉकिंग। friction की रीजन क्या है यहां पे? इंटरलॉकिंग। यहां पे friction का रीजन क्या बोला? Intermolecular forces. तो कॉज ऑफ friction, दो कॉजेज हमारे पास आते हैं, एक ओल्ड व्यू के हिसाब से, एक मॉडर्न व्यू के हिसाब से। उम्मीद करता हूं दोनों टाइप के व्यूज आपको समझ आए होंगे। इसके अलावा और कुछ नहीं है इसमें ऐसा रॉकेट साइंस, ठीक है। तो इसको छाप लो, नोट कर लो इसको, कॉज ऑफ friction, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हो गया नोट? किया नोट सभी ने? इसको भी लिख लो, मॉडर्न व्यू कंप्लीटेड। बहुत बढ़िया। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। फैक्टर अफेक्टिंग friction. बेटा फ्रिक्शंस को क्या क्या फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं, तो यहां पे कुछ चंद केसेस है मेरे पास। पहला केस है कि स्मूथ ऑब्जेक्ट है, स्मूथ सरफेस है। सो, पहले वाले केस में तो यहां पे लिखा है स्मूथ ऑब्जेक्ट और स्मूथ सरफेस। अगर दोनों ही स्मूथ है तो यहां पे friction हो पाएगा क्या? No friction. अगर दोनों ही स्मूथ है तो यहां पे नो friction. यहां देखो बेटा बोला गया है rough object and smooth surface. यहां पे friction होगा लेकिन इतना ज्यादा नहीं होगा, कम होगा friction थोड़ा। या फिर बोलूं कि स्मूथ ऑब्जेक्ट रफ सरफेस, तो यहां पे भी friction की वैल्यू कम ही होगी। इसको ऊपर की बजाय नीचे लिख देता हूं, अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहां पे कोई friction नहीं है, यहां पे friction होगा बट इतना ज्यादा नहीं होगा। यहां पे आओ बेटा, rough object and rough surface, सबसे ज्यादा friction आपको यहीं देखने को मिलेगा। Rough object and rough surface, सबसे ज्यादा friction आपको यहीं देखने को मिलेगा। मैक्सिमम friction, मैक्सिमम friction आपको यहीं पे मिलने वाला है। बाकी बीच वाले पॉइंट पे आपको friction इतना ज्यादा नहीं मिलेगा और यहां पे तो friction है ही नहीं। तो एक चीज तो समझ आई मुझे कि friction डिपेंड कर रहा है कि जो ऑब्जेक्ट और सरफेस होगा उनका मटेरियल कैसा है ना। तो एक चीज तो समझ आ रही है कि friction डिपेंड कर रहा है मटेरियल between object and surface पे। ठीक है भाई, कैसा मटेरियल है इनके बीच में, क्या दोनों ही स्मूथ है क्या? ठीक है, मटेरियल भी ना लिख के तो मैं डायरेक्ट लिखता हूं कि वो डिपेंड करता है कि वो किस प्रकार का यहाँ पे सरफेस है ना। तो friction डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट, या चलो मटेरियल ही ठीक था। ठीक है, पहली चीज तो समझ आती है। दूसरी चीज जरा गौर फरमाइएगा, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैं केस कंसिडर कर रहा हूं दो ब्लॉक्स का, तो एक ब्लॉक यहां पे है मेरे पास और एक ब्लॉक यहां पे है मेरे पास। आप देख सकते हो एक बड़ा ब्लॉक है तो वो डेफिनेटली फाइव के जी का होगा, एक छोटा ब्लॉक है तो दो टू के जी का होगा। दोनों बॉक्सेस का मटेरियल सेम है, दोनों को सेम टाइप के सरफेस पे रखा है, यानी दोनों केसेस में ऑब्जेक्ट और सरफेस के बीच का मटेरियल बिल्कुल सेम है। बढ़िया, एकदम कोई डिफरेंस नहीं रखा है। तो डिफरेंस किसका है? सिर्फ इनके मासेस का है। अगर मैंने इसके ऊपर बेटा फोर्स लगाया F और इस पे भी मैंने फोर्स लगाया F, तो यहां पे क्या friction सेम रहेगा कि अलग अलग रहेगा? हम्म हम्म ये फाइव के जी का, ये टू के जी का, सेम मटेरियल वाली बातें लिख देता हूं बेटा, तो मटेरियल सेम है तो इससे फर्क नहीं पड़ता फिर। तो ऊपर वाले फैक्टर को मैंने कांस्टेंट कर दिया थोड़ी देर के लिए, सेम मटेरियल कह के मैंने ऊपर वाले फैक्टर को कांस्टेंट कर दिया, दोनों पे सेम फोर्स लगाया, पता चला सर ये कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करके रुक जाता है, है ना। दोनों पे जब मैंने सेम फोर्स लगाया तो मैंने देखा कि ये वाला जो फाइव के जी वाला बॉक्स है वो कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा और फिर रुक जाएगा, लेकिन जब ये टू के जी वाले बॉक्स को देखा जाता है तो वो ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करता है as compare to the five K G. ऐसा क्यों? दोनों पे जस्ट एक फोर्स लगाया छोड़ दिया, दोनों पे फोर्स लगाया छोड़ दिया, जस्ट एक इंपल्स दे रहा हूं बेटा यहां पे, समझो ना, कॉन्टिन्यूअस फोर्स नहीं है, कॉन्टिन्यूअस फोर्स नहीं है, इंपल्स है। इसको भी मैंने इंपल्स दिया, इसको भी इंपल्स दिया, दोनों को सेम अमाउंट का फोर्स मैंने लगाया, देखा फाइव के जी का जो बॉक्स है वो तो कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करके रुक जाता है, लेकिन वही टू के जी का बॉक्स ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करके रुकेगा। ऐसा क्यों? सर जी सीधी सी बात है, मैं बड़ा सिंपल सा फंडा समझाता हूं। ये ऑब्जेक्ट भारी है, भारी बोले तो इसका वेट ज्यादा होगा क्या बेटा? बिल्कुल सर, तो इस पे नॉर्मल फोर्स ज्यादा लगेगा। हाँ, इसका वेट कम है, हाँ सर, तो इस पे नॉर्मल फोर्स भी कम लगेगा। बहुत बढ़िया। कॉन्टेक्ट फोर्स की बात कर लें बेटा यहाँ पे, तो टू के जी वाले पे जो कॉन्टेक्ट फोर्स लग रहा है वो कम है as compare to the five K G वाला। हम बोलो ना, सही बात नहीं है क्या ये? टू के जी वाले पे जो कॉन्टैक्ट फोर्स लग रहा है वो कम है as compare to the five K G. तो इसकी वजह से ध्यान से सुनना, यहां पे नॉर्मल का वैल्यू ज्यादा है, यहां पे नॉर्मल का वैल्यू कम है, जिसकी वजह से मैं कह सकता हूं कि यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स ज्यादा है, यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स कम है। यार नॉर्मल भी तो एक कॉन्टैक्ट फोर्स ही है, नॉर्मल भी तो एक कॉन्टैक्ट फोर्स है। जब यहां पे नॉर्मल ज्यादा है, यहां पे नॉर्मल कम, तो यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स ज्यादा होगा, यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स कम होगा। और अगर यहां कॉन्टैक्ट फोर्स ज्यादा है तो बेटा यहां पे friction भी तो ज्यादा होगा, और यहां अगर कॉन्टैक्ट फोर्स कम है तो यहां पे friction भी तो कम होगा। नहीं बात है क्या ये? बोलो ना यार, क्या बोला मैंने? मैंने बस इतनी सी बात बोली कि सर देखो यहां पे फाइव के जी का मटीरियल बॉक्स है, ये टू के जी का बॉक्स है, दोनों का सेम मटेरियल है, दोनों को सेम सरफेस पे रखा गया है, यानी कि और चीजें तो हटा दो। मैंने इसको इंपल्स दिया, मैंने इसको भी इंपल्स दिया। इंपल्स मतलब एक फोर्स लगाया बहुत छोटे से समय के लिए, इस पे भी फोर्स लगाया छोटे से समय के लिए। फाइव के जी वाला जो बॉक्स है छोटा सा डिस्टेंस ट्रेवल करता है फिर रुक जाता है, लेकिन टू के जी वाला बॉक्स ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करके रुक जाता है। जैसे कि तुमने कैरम बोर्ड में खेलते हो तुम लोग, तो जो कैरम बोर्ड की वो गोटी जो होती है उसको स्ट्राइक करते हो, तो ये जो स्ट्राइक करना है ये इंपल्स प्रोवाइड किया आपने। जैसे तुमने देखा होगा वो बिजनेसमैन लोग क्या होता है, वो है ना पूल खेलते ना, स्नूकर पूल जो भी खेलते तुम लोग उसको, तो उसमें भी क्या करो, वो तुम बॉल को स्टिक से हिट करते हो, हिट किया है बस, कॉन्टिन्यूअसली फोर्स नहीं लगाया है। तो वैसे मैं ये टू के जी के बॉक्स को और फाइव के जी के बॉक्स को सिर्फ हिट कर रहा हूं, इंपल्स प्रोवाइड करा रहा हूं। देखा फाइव के जी ने इतना सा डिस्टेंस ट्रेवल किया, टू के जी वाले ने इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया। क्यों सर? तो हमने इसको ऐसे समझा कि भाई फाइव के जी वाला कांटेक्ट में है ग्राउंड के साथ, बिल्कुल हाँ। टू के जी वाला भी कांटेक्ट में है ग्राउंड के साथ, बिल्कुल सही बात बोली आप लोगों ने। तो यहां पे जो कांटेक्ट का एक वर्टिकल वाला कंपोनेंट था एन वन एन टू, बेटा एन वन ज्यादा है एन टू से, हाँ सर बिल्कुल एन वन ज्यादा है एन टू से। एन वन अगर ज्यादा है एन टू से तो यहां पे फाइव के जी वाले पे कॉन्टेक्ट फोर्स ज्यादा होगा as compare to the two K G वाला। नॉर्मल फोर्स भी तो एक कॉन्टेक्ट फोर्स है यार, नॉर्मल फोर्स भी तो एक कॉन्टेक्ट फोर्स है। तो मैंने क्या बोला कि भाई नॉर्मल भी एक कॉन्टेक्ट फोर्स है, यहां पे नॉर्मल ज्यादा है, यहां पे नॉर्मल कम है, यहां पे कॉन्टेक्ट फोर्स ज्यादा है, यहां पे कॉन्टेक्ट फोर्स कम है। और friction की बात करें तो friction is also a contact force मेरे बच्चे, friction is also a contact force. तो मैं बोलूं कि अगर एन वन ज्यादा है एन टू से तो कॉन्टेक्ट फोर्स ज्यादा होगा इस वाले केस में as compare to this one, जिसकी वजह से एफ वन भी ज्यादा हो जाएगा एफ टू से। इन दोनों का रिजल्टेंट यहां पे कॉन्टेक्ट फोर्स are one, इन दोनों का रिजल्टेंट यहां पे contact force R two, R हमारा कॉन्टेक्ट फोर्स हो जाएगा।
अगर एन वन ज्यादा है एन टू से तो डेफिनेटली सी बात है एफ वन भी ज्यादा होगा एफ टू से, कॉन्टेक्ट फोर्स ज्यादा ही होगा ना फिर अल्टीमेटली। तो दोनों चीजों को देखो तो पहली बात तो friction डिपेंड कर रहा है किस चीज पे, नॉर्मल पे। पहली चीज तो friction डिपेंड कर रहा है नॉर्मल पे, और friction डिपेंड करता है कि भाई दोनों ऑब्जेक्ट और जो ग्राउंड है उनका मटेरियल किस प्रकार का है, उनके बीच सरफेस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो पहली चीज friction डिपेंड करता है बेटा नॉर्मल पे, दूसरी चीज friction डिपेंड करता है कि जो ऑब्जेक्ट और ये जो ग्राउंड है इनका सरफेस कैसा है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट और सरफेस के मटेरियल पे डिपेंड करता है वो। तो यहां से जब F proportional to N लिखा तो प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाओगे तो एक कांस्टेंट आएगा, तो प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाया तो एक कांस्टेंट आया which is given by mu. Mu is the coefficient of friction, coefficient of friction. Mu क्या होता है? कोएफिशिएंट होता है friction का। म्यू क्या होता है? कोएफिशिएंट ऑफ friction होता है, और ये डिपेंड करता है मटेरियल बिटवीन the, अब ये भावनाएं समझ रहे हो तुम लोग मेरी, मटेरियल बिटवीन अगर ऐसे बोलूं तो, अगर मैं ऐसे बोलूं मटेरियल बिटवीन मतलब समझ लो ना कि ऑब्जेक्ट और ग्राउंड के बीच में बेसिकली ये डिपेंड करता है, depends on the material of the ground, ground कैसा है उस पर डिपेंड करता है। वैसे ये बात भी मुझे इतनी नहीं जम रही जितना ये जम रहा था। हाँ, तो भाई ऑब्जेक्ट और ग्राउंड के बीच में कैसा है उस पर डिपेंड करता है, अलग अलग मटेरियल के लिए इसकी वैल्यूज अलग अलग हो जाती है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट और ग्राउंड के मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है भाई वो कैसा है, उसके हिसाब से म्यू का वैल्यू डिफाइंड होता है। तो आपको क्वेश्चन में मोस्ट ऑफ the questions में म्यू का वैल्यू गिवन होगा। In most of the questions, most of the questions mu is given. तो आपको सोचने की ज्यादा जरूरत है नहीं, नॉर्मल आप निकाल सकते हो, तो friction का वैल्यू आपको मिल जाएगा यहां से। सो, समझ तो रहे होंगे ना आप लोग। तो फैक्टर्स क्या क्या है, एक तो नॉर्मल वाला और दूसरा फैक्टर क्या है कि भैया उनका मटेरियल क्या है, है ना, इन चीजों पे भी डिपेंड करता है। चलो भाई इसको छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नोट किया सभी ने? कर लो जल्दी से नोट। हो गया। यहां पे आओ, F proportional to N था, प्रोपोर्शनल से N हटाया तो कोई कांस्टेंट आएगा, म्यू कोएफिशिएंट ऑफ friction है, it's a constant value बेटा। ये क्या होता है, एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। तो म्यू एक कांस्टेंट है, कोएफिशिएंट ऑफ friction कहते हैं, मटेरियल पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ज्यादातर सवालों में म्यू गिवन होता है, तो इसके लिए चिंता मत करना। तो इसको नोट करो, friction का फॉर्मूला ये आ गया अभी हमारे पास।
हो गया। चलिए भाई, तो यहां पे तो सारी बातें समझ आती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, let's talk about the type of friction. देखो भाई, एक बड़ा सा क्लासिफिकेशन, बट ट्रस्ट मी कोई काम का नहीं है। टाइप्स ऑफ friction में ड्राई friction आता है। ड्राई friction भाई सूखा सूखा सा friction, जैसे कि तुमने पता होगा। टेबल के ऊपर किताब को मूव कराओ, अगर टेबल के ऊपर किताब रखी है, दोनों सूखे सूखे से हैं, तो उनके बीच में ड्राई friction होता है। ओके ठीक है, जैसे हाथ आपस में रगड़े हमने, है ना, तो ये क्या है, ड्राई friction है बेटा, है ना। जैसे कि गाड़ी चलती है तो सड़क पे पहिया घूमता है, तो वहां पे पहिए और ग्राउंड के, के बीच में भी friction हो रहा है, वो ड्राई friction है। अब वो एक्सपेक्ट वो मत लगाना जैसे बारिश हो रही होगी, है ना, पानी आ गया तो फिर तो नहीं, वो सब नहीं, ठीक है, समझो ना। तो अगर बॉक्स रखा है किसी टेबल के ऊपर, बॉक्स और टेबल के बीच में ड्राई friction है, एक बॉक्स के ऊपर एक और बॉक्स रख दिया, तो वो भी केस है ड्राई friction का। तो I hope you are getting my point. दूसरा होता है बेटा फ्लूइड friction. तो as by the name fluid friction है, तो ये बेसिकली आपको कहां देखने को मिलेगा, फ्लूइड्स में दिखेगा ये, ठीक है, फ्लूइड्स में ही ये देखने को मिलता है। कहते हैं कि कोई भी लिक्विड जो होता है बेटा वो लेयर्स में होता है। कोई भी लिक्विड जो फ्लो करता है तो वो लेयर्स में होता है बेटा। तो अगर कोई लिक्विड फ्लो करता है तो उसकी लेयर्स फ्लो करती है, लेयर्स मूव करती है, ठीक है। तो कोई भी लिक्विड होता है वो लेयर्स के फॉर्मेट फॉर्म में होता है, और जब वो मोशन करता है, लिक्विड फ्लो करता है, तो उसकी लेयर्स मूव करती है असल में वहां पे। तो यहां पे लेयर्स के बीच में भी friction आता है, कभी कभार लेयर्स के बीच में भी friction आ जाता है, तो यहां पे ये friction कहलाता है फ्लूइड friction. आगे चल के पढ़ोगे विस्कस फोर्स के बारे में, विस्कोसिटी के बारे में, तो वहां पे सारी चीजें चर्चा में आती है। इंटरनल friction बेटा एज बाय the name अंदर से अपोज किया जा रहा है। जैसे कि आपने वो पढ़ा था ना इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के बारे में, रस्सी को पकड़ के खींचा तो अंदर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, तो ये वो वाले फोर्सेस होते हैं। किसी भी चीज को तोड़ने की कोशिश करो, ये पेन है, इसको पकड़ के मैं तोड़ने की कोशिश करता हूं, नहीं टूटता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक रीस्टोरिंग फोर्स होगा, एक ऐसा फोर्स होगा जो कि इसके टूटने को अपोज कर रहा है, तो वो क्या है, इंटरनल friction. पेन को पकड़ के ऐसे घुमा दिया, हाँ तोड़ दूंगा इसको, तोड़ दूंगा, नहीं टूटेगा। क्यों? क्योंकि जैसे मैं पेन को पकड़ के ऐसे घुमाता हूं, इसके अंदर एक फोर्स डेवलप होता है जो कि इसको अपोजिट डायरेक्शन में घुमाता है, जिससे कि टूटने से बच जाए। तो वो इंटरनल friction से हो सारे, ठीक है। तो पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि इसके बारे में नहीं पढ़ा जाएगा, इसके बारे में नहीं पढ़ा जाएगा, इनके बारे में भी पढ़ेंगे हम लोग, बट वो भी आपके अपकमिंग चैप्टर्स में है। इस पे तो पूरे एक बहुत बढ़िया शानदार सा चैप्टर है फ्लूइड मैकेनिक्स, वहां पे हम पढ़ेंगे इसके बारे में। फिर स्ट्रेस वगैरह, स्ट्रेन वगैरह, ये सारी चीजें मैं आपको डेफिनेटली वहां पे पढ़ाऊंगा, ठीक है। अभी जो हम फोकस करने वाले हैं वो ड्राई friction पे होता है। तो भाई ड्राई friction में हमारे पास दो टाइप के, बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, बट हमारी चर्चाएं दो पे ही खत्म हो जाती है आगे। पहला होता है static friction, दूसरा होता है काइनेटिक friction, या फिर जिसको कि हम स्लाइडिंग friction भी कहते हैं, और इसके अलावा एक और होता है बेटा जिसको कि कहते हैं रोलिंग friction, ठीक है। तो एक और टाइप का friction यहां पे एड ऑन कर लीजिए, वो होता है रोलिंग friction.
और as by the name rolling friction, तो बेटा ये रोलिंग friction होता है ना, वो जो भी ऑब्जेक्ट रोल कर रहा है और जो ग्राउंड है उसके बीच में होता है। तो हमारे पास जो अभी चर्चा के लिए है वो है पहली बात तो ड्राई friction. तो मेन चर्चा तो अभी हम ड्राई friction पे करेंगे, ये सारी बातें हम बाद में चर्चा करेंगे। ड्राई friction में भी जो सबसे ज्यादा डिस्कशन होगा वो static friction पे होने वाला है और काइनेटिक friction पे होने वाला है। रोलिंग friction हमारे इतना कोई काम का नहीं है बेटा। रोलिंग friction मैं आपको हालांकि बताऊंगा कि कैसे होता है, इस पे भी एक टॉपिक में भी अगले लेक्चर में कवर करेंगे। आज के लेक्चर में तो हम ये सारी बातें करेंगे, इन पे सिर्फ एक एक इंट्रोडक्शन मिल जाएगा आपको, फिर अगले लेक्चर से इनके फॉर्मूलाज क्या हैं, है ना, फिर कैसे क्वेश्चंस आते हैं, रोलिंग friction क्या होगा, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा अगले लेक्चर में आपको। तो भाई static friction क्या है, आओ उसके बारे में समझते हैं। static friction क्या समझते हो तुम static friction से? static friction बेटा, स्टैटिक का मतलब क्या होता है? रुका हुआ, जो कि रेस्ट पे होता है। स्टैटिक का मतलब क्या है? रुका हुआ। स्टैटिक का मतलब क्या है? रुका हुआ। तो अगर वो static friction बोलता है तो जरा गौर फरमाइएगा इस बात पे कि अगर मेरे पास एक बॉक्स है जिसको कि मैंने एक सरफेस पे रखा हुआ है और इस बॉक्स पे अगर फोर्स लगा दूं और ये बॉक्स अभी भी रुका हुआ है तो यहां पे एक friction आता है। ये बात तो हमने बहुत शुरुआत में पढ़ ली थी, लेकिन अब हम पढ़ रहे हैं कि जो friction इस टाइम पे आया वो कौन सा था? वो था सर static friction. एक बॉक्स के ऊपर फोर्स लगाया, ये बॉक्स मोशन नहीं कर रहा, रुका हुआ है। फोर्स लगा रहे हो बॉक्स के ऊपर, फोर्स लगा रहे हो बॉक्स के ऊपर, फिर भी बॉक्स रेस्ट पे है, यानी कि यहां पे एक friction है और वो friction कौन सा होता है बेटा? static friction होता है। अब इसका अपने डे टू डे लाइफ से कौन सा केस हम कंसीडर कर सकते हैं? तुम्हें पता है सफाई सफाई वाली हो, बातें होती है, उस टाइम पे हमें बड़ी चीजों को मूव करना होता है। बड़ी चीजें जैसे अलमारी हो गई, बड़ी सी अलमारी हमारे पास है क्या ना, हाँ एक बड़ी सी अलमारी है, है ना। तुम ये छोटे से पिद्दे से तुम्हें बोला गया कि भैया एक काम करो, तुम इस अलमारी को मूव करो। अब तुमने कोशिश करी कि हम इस अलमारी को मूव करें, तुमने कोशिश करी कि मैं इस अलमारी को मूव करूं, तो तुमने फोर्स लगाया यहां से टेन न्यूटन का, मूव ही नहीं कर रही सर अलमारी, तो मूव ही नहीं कर रही अलमारी तो तो यहां पे ये अलमारी मूव नहीं कर रही, तो मतलब यहां पे अलमारी और ग्राउंड के बीच में एक friction आ रहा होगा, वो भी कितने का? टेन न्यूटन का। तभी तो वो अलमारी मूव नहीं करेगी। फिर तुमने सोचा यार ये क्या बात होती है, हम एक काम करते हैं और ज्यादा फोर्स लगाते हैं। तुमने अपने बड़े भैया को बुला लिया साथ में, तुमने क्या किया, अपने बड़े भैया को बुलाया साथ में, बोले भैया फोर्स लगाओ साथ में, है ना। तो तुमने तो लगाया दस न्यूटन का फोर्स, तुम्हारे बड़े भैया आए, बहुत ज्यादा बड़े हो गए ना, चलो कोई बात नहीं, उन्होंने फोर्स लगाया दस न्यूटन, बीस न्यूटन का फोर्स, तो तुम्हारा दस न्यूटन और उनका बीस न्यूटन, कुल मिला के तीस न्यूटन होता है। तुमने देखा कि यार ये तो अभी भी मोशन नहीं कर रहा है, तुमने देखा कि ये अभी भी मोशन नहीं कर रहा, यानी कि यहां पे जो friction लग रहा है वो कितना हो जाएगा बेटा, थर्टी न्यूटन का। और जब भी कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे होता है तो उस टाइम पे कौन सा फोर्स लगता है, static friction. जब भी कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे होता है तो उस टाइम पे कौन सा friction लगता है बेटा, static friction. पहले जब मैंने दस न्यूटन का फोर्स लगाया तो ये अलमारी मूव नहीं कर रही थी, क्योंकि इस पे एक friction लग रहा था जिसकी वैल्यू भी टेन न्यूटन होनी चाहिए, तभी तो वो रेस्ट पे होगा। तो अगर अलमारी रेस्ट पे है तो friction लग रहा था वो कितना होगा, टेन न्यूटन का। हमने अपने बड़े भैया को बुलाया, बड़े भैया आ जाओ फोर्स लगा लो। बड़े भैया ने लगाया ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स, हमने लगाया टेन न्यूटन का फोर्स। भैया कुल मिला के जो हम नेट फोर्स लगा रहे थे वो कितना था बेटा, जो नेट फोर्स हमने लगाया it will be of thirty newton. देखा तो यहाँ पे भी भाई अलमारी अभी भी रेस्ट पे है, ये रेस्ट पे है मतलब इधर पीछे की तरफ भी सेम फोर्स लगना चाहिए। क्या करें भाई, हम दोनों से मिलके भी अलमारी नहीं हिल रही। फिर भैया पापा को बुलाना पड़ेगा, है ना, आ जाओ पापा जी। तो क्या हुआ, फिर से वही अलमारी, लेकिन इस बार हमने बुलाया सबसे बड़े इंसान को, बोला भैया लगा दो फोर्स। ये हमरे भैया फोर्स लगाने में लगे पड़े इधर, और ये बाबूजी भी आ गए, है ना, तो बाबूजी ने भी फोर्स लगाया इधर। अब तीनों ने मिलके इधर भाई साहब लगा रहे दस न्यूटन का फोर्स, ये भाई साहब लगा रहे ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स, और ये तो भाई फिर तो हंड्रेड न्यूटन का फोर्स लगा देंगे, या चलो इनको भी थोड़ा सा ऐसा करते कि ये इन्होंने लगाया पचास न्यूटन का फोर्स। लेकिन इस बार ये अलमारी मूव कर जाती है। ओ हो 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 हो, क्या बात है सर, मजा ही आ गया। ऐसा क्यों हुआ पर, ऐसा क्यों हुआ? पहले मैं फोर्स लगा रहा था तो अलमारी मूव नहीं करी, फिर मैंने बड़े भैया को बुलाया, उन्होंने भी साथ में फोर्स लगाया, अलमारी मूव नहीं करी। फिर बाबूजी को बुलाया साथ में, है ना, बोला आ जाओ पिताजी फोर्स लगाओ साथ में यहाँ पे अलमारी पे, तो उन्होंने फोर्स लगाया, फोर्स लगाया तो देखा इस बार अलमारी मूव कर गई। तो क्या इस बार friction नहीं लगा? क्या इस बार friction नहीं लगा? ऐसा नहीं होता बेटा, friction अभी भी लग रहा है। ऐसा नहीं होता कि अभी friction नहीं लगा, friction अभी भी है, लेकिन जो आपने फोर्स लगाया ना तीनों ने मिलके, वो फोर्स friction से बड़ा हो गया। अभी तक के सिनेरियो में क्या हो रहा था, जो फोर्स आप लगा रहे हो वो friction के बराबर हो रहा है, जो फोर्स आप लगा रहे हो वो friction के बराबर हो रहा था, जिसकी वजह से वो बॉडी रेस्ट पे आ रही थी। लेकिन जैसे आपने एक और इंसान को साथ में एड ऑन किया तो अब आपने जो फोर्स लगाया तीनों ने मिलके वो friction से बड़ा हो गया, जिसकी वजह से मोशन कर रहा है।
दिमाग का क्या हो गया अब, घूम गया पूरा दिमाग, है ना सर जी? सारी बातें तो दिमाग के ऊपर से ही निकल गई, पता ही नहीं चला क्या हुआ। देखो भाई, तीन डायग्राम मैंने बनाया, तीनों डायग्राम से मैं आपको static friction की भावनाओं को समझाना चाहता हूं। पहला डायग्राम देखा तो पता चला ठीक है भाई कि अगर मैंने दस न्यूटन का फोर्स लगाया और अगर बॉडी मूव नहीं कर रही तो मैं समझ गया कि static friction होगा यहां पे, क्योंकि जब भी कोई बॉडी रेस्ट पे होती है तो static friction आता है। तो वो static friction भी दस न्यूटन का होना चाहिए, तभी मेरी बात सही से बन पाएगी। तो मैंने अगर दस न्यूटन का फोर्स लगाया, बॉडी अगर रेस्ट पे है तो static friction को भी कितना होना चाहिए, दस न्यूटन होना चाहिए। नहीं हुआ, अपने बड़े भैया को बुलाया, बड़े भैया को बुलाया, उन्होंने बीस न्यूटन का फोर्स साथ में एड ऑन किया, तो अभी टोटल फोर्स हम दोनों मिला के लगा रहे तीस न्यूटन का। देखा अलमारी अभी भी नहीं हिली, यानी कि अभी भी static friction है और उसको कितना होना चाहिए, तीस न्यूटन। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो यहां से देखने से पता चलती है वो ये है कि जो static friction है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो यही है बेटा कि जो static friction है, जो static friction है is self adjusting. जो static friction होता है वो क्या है बेटा, सेल्फ एडजस्टिंग है। क्या कोई ऐसा फोर्स देखा है जो अपनी वैल्यू खुद ही चेंज कर लेता है? वो कौन है? static friction है। पहले static friction दस न्यूटन का, जैसे मैंने एक और आदमी साथ में जोड़ा तो static friction तीस न्यूटन का। तो static friction जो है बेटा वो क्या है, सेल्फ एडजस्टिंग है, यानी जितना फोर्स तुम लगाओगे उसके हिसाब से वो अपनी वैल्यू को एडजस्ट कर लेता है। static friction सेल्फ एडजस्टिंग है, जितना फोर्स तुम लगाओगे उतनी वैल्यू static friction की हो जाएगी, जितना फोर्स तुम लगाओगे उतनी वैल्यू static friction की हो जाएगी। static friction कब आएगा? जब बॉडी रेस्ट पे होगी। static friction का फॉर्मूला क्या होता है? तो वो तुम्हारे आंखों के सामने लिखा है, static friction will be equals to the applied force. यही है static friction का फॉर्मूला। तुमसे बोला जाए कि भाई एक बॉडी है हमारे पास, ध्यान से देखना, तुमसे बोला जाए एक बॉडी है हमारे पास, इसके ऊपर मैंने तीस न्यूटन का फोर्स लगाया और ये बॉडी अभी भी रेस्ट पे है, बताइए बट्टा what is the value of the static force? तो आप बोलोगे तीस न्यूटन। मैंने बोला एक बॉडी है मेरे पास जिसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया पॉइंट वन न्यूटन का और अभी भी ये बॉडी रेस्ट पे है, तो बताइए बेटा what is the static friction? तो आप बोलोगे पॉइंट वन न्यूटन का। एक बॉडी है मेरे पास जिसके ऊपर मैंने एक हजार न्यूटन का फोर्स लगा दिया और ये बॉडी अभी भी रेस्ट पे है, तो बताइए बेटा what will be the static friction? तो static friction will be equals to the applied force one thousand newton.
तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि जो static friction होता है वो हमेशा अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है। static friction हमेशा अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है। static friction कब आएगा? जब बॉडी रेस्ट पे होगी, when body is at rest, सिर्फ तभी सिर्फ तभी आप static friction का इस्तेमाल करोगे, अदरवाइज static friction लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो जब बॉडी रेस्ट पे है तभी static friction है, जब बॉडी रेस्ट पे नहीं होगी तो static friction भी नहीं होगा। जब बॉडी रेस्ट पे है तभी static friction लगेगा, अदरवाइज static friction कभी नहीं लगेगा। I hope you are getting my point. उम्मीद करता हूं कि ये बातें आपको समझ आ रही होंगी। static friction सेल्फ एडजस्टिंग है, जितना फोर्स लगाते जाओगे उतनी वैल्यू वो अपनी एडजस्ट करता जाएगा। पहले छोटा फोर्स लगाया तो छोटी वैल्यू, बड़ा फोर्स बड़ी वैल्यू। नोट करो इसको, नोट कर लिया जाए फटाफट से। हो गया? यहां पे आओ, ये लिख लो, लिख लो इसको जल्दी से, लिख लिया? चलो सर वो सब तो मुझे समझ आ गया, एक बार बताओ यहां पे static friction को क्या हो गया फिर, है? <laughs> यहां पे static friction को क्या हो गया फिर? आपने तो बोला था कि बॉडी रेस्ट पे रहती है, यहां तो बॉडी मोशन करने लगी, यहां पे F बड़ा कैसे हो गया static friction से? यहां क्या हो गया static friction को, है? बस हवा निकल गई? नहीं, static friction no doubt is a self adjusting force, लेकिन static friction की भी एक लिमिट होती है। static friction की भी एक लिमिट होती है। बोलता भैया ठीक है मैं अपनी वैल्यू एडजस्ट करता हूं, लेकिन भैया हमारे भी कुछ दायरे हैं, उन दायरों से बाहर हम नहीं जा सकते। आपने बोला थर्टी न्यूटन तक हमने सहन कर लिया, हम भी अपनी वैल्यू थर्टी न्यूटन तक लेके गए, पर अब आप तो हद ही कर रहे हो। आपने अपना फोर्स कर लिया कितना, अस्सी न्यूटन का। आपने जो फोर्स किया है वो अस्सी न्यूटन क्या किया है भैया? हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू थी, हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू थी वो तो सिर्फ थर्टी न्यूटन तक ही थी।
हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू थी वो तो सिर्फ थर्टी न्यूटन तक थी, तो जब तक आपने थर्टी न्यूटन का फोर्स लगाया था हमने सहन कर लिया, लेकिन आप तो हद कर रहे हो, अब अस्सी न्यूटन का फोर्स लगा रहे हो। अब आपने जो फोर्स लगाया वो हमारी मैक्सिमम वैल्यू से ज्यादा हो चुका है, इसलिए अब हम काम नहीं करेंगे। होता है ना भाई, ये तो होता है। आप जो हमसे काम करवा रहे हो वो हमारे अब ज्यादा हो गया है, इतना काम हम नहीं कर सकते, हम जा रहे हैं, अब हम काम नहीं करेंगे यहाँ पे। तो जैसे ही आपका अप्लाइड फोर्स static friction से ज्यादा हो जाए, static friction फेल हो जाता है। बोलता है भैया मैं नहीं कर रहा अब काम, बहुत हो गया अब, है ना। तो वही बोल रहा हूं, static friction की भी एक लिमिट होती है बेटा। तो अब static friction की एक लिमिट होती है, and that is called as the limiting friction, that is called as the limiting friction. तो इसको कहते हैं बेटा F L, it is the limiting friction, limiting friction. F L का मतलब लिमिटिंग friction बेटा, it is the maximum value of the static friction, maximum value of static friction. Static friction की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है ना बेटा, वो लिमिटिंग friction होती है। static friction की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है ना बेटा, वो लिमिटिंग friction होती है। लिमिटिंग friction के लिए एक फॉर्मूला लिखा जाता है बेटा, आपको friction का फॉर्मूला पता चल चुका है ना, म्यू इंटू एन। तो लिमिटिंग friction के लिए एक फॉर्मूला लिखा जाता है mu S into N, where mu S is known as the coefficient of coefficient of static का मैक्सिमम वैल्यू ना ये, अरे ये मैक्सिमम वैल्यू है static friction का, तो मैं कोएफिशिएंट ऑफ static friction. अब कुछ लोगों के दिमाग में ये ख्याल आता है कि नया frictional force पता चला है हम लोगों को, हमें एक नया frictional force पता चला। बेटा नया नया नहीं है ये, ये static friction की मैक्सिमम वैल्यू है। तो कुछ लोग सोचते हैं कि भाई एक static friction होता है, एक लिमिटिंग friction होता है, काइनेटिक friction या फिर स्लाइडिंग friction होता है। भाई सुनो, कोई लिमिटिंग friction नहीं है, बस ये वो static friction की मैक्सिमम वैल्यू है। हाँ, एक नया नाम मिल गया उसको, बस अब अलग वो अलग बात है, बस बस उसको एक नया नाम मिला है अभी, कुछ ऐसा थोड़ी हो कि नया आदमी थोड़ा ही बन गया वो, है ना, नया आदमी थोड़ा ही बन गया वो, नया नाम मिला है सिर्फ उसको। तो जैसे वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंचा, उसको एक नया नाम मिल गया जिसे कहते हैं लिमिटिंग friction. friction का फॉर्मूला मैं आपको पहले भी बोल चुका था कि भाई friction का फॉर्मूला होता है म्यू इंटू एन, बट क्योंकि आप static friction के मैक्सिमम वैल्यू की बात कर रहे हो तो यहां पे लिमिटिंग friction होता है वो, उसको क्या कहते हैं, लिमिटिंग friction कहते हैं। It will be equal to mu S into N, it will be equal to mu S into N.
Star if F is greater than F L, body will slide. यहां पे मोशन हो जाएगा, बट अगर if F is less than F L और equals to F L, body will not slide, will not slide. तो अगर F बड़ा हो जाता है लिमिटिंग friction से तो बॉडी स्लाइड करती है, लेकिन अगर F छोटा हो लिमिटिंग friction से बॉडी स्लाइड नहीं करेगी। इवन जब F बराबर होता है ना F L के, then body tends to slide. जब हमारा F बराबर होता है ना बेटा F L के, तो बॉडी टेंड्स टू स्लाइड होती है, यानी स्लाइड करना शुरू करती है जस्ट। तो अगर F बराबर होता है ना F L के, उस टाइम पे बॉडी जस्ट स्लाइड करना शुरू करती है, ठीक है। तो अगर F is less than the limiting friction, body will not slide. उस केस में बेटा यहां पे आप बात करोगे static friction की, उसमें हम बातें करेंगे static friction की। और अगर बॉडी एक बार स्लाइड करना शुरू कर जाए, उस केस में हम बातें करते हैं बेटा काइनेटिक friction की। अभी हम पढ़ेंगे काइनेटिक friction को भी आगे। तो उम्मीद करता हूं आपको ये सारी बातें समझ आ रही होगी। यहां तक तो हो गया था, इसको लिख लीजिए। static friction की भी एक लिमिट होती है, एक लिमिट तक वो अपनी वैल्यू को एडजस्ट कर सकता है बेटा। यहां पे आप इसको लिखेंगे एफ एल, आपका F बड़ा हो गया है एफ एल से, इसलिए बेटा यहां पे आप देखो बॉडी मोशन करने लग गई। फिर F बड़ा हो गया एफ एल से, जिसकी वजह से क्या हुआ, बॉडी मोशन करने लगी। मान लीजिए एफ एल हमारा थर्टी न्यूटन था, मान लो मान लो let F L equals to thirty newton. तो जब तक आप दोनों मिलके, आप और आपके भाई मिलके फोर्स लगा रहा था, जब तक आपका आप और आपका भाई मिलके फोर्स लगा रहा था तब तक तो कहानी बढ़िया चल रही थी। लेकिन जैसे ही फोर्स इंक्रीज होके बन गया वो अस्सी न्यूटन, अब लिमिटिंग friction से ज्यादा वैल्यू होगी, अब ये बॉडी स्लाइड कर जाएगी। होता है ना ऐसे, तुम अकेले बेड को खिसकाओगे नहीं खिसकेगा, लेकिन अगर तुम दो चार लोगों को बोलो भाई आ जाओ सब बेड खिसकाना है, साथ में मिलके फोर्स लगाओगे तो बेड खिसक जाता है, अलमारी खिसक जाती है, सोफा शिफ्ट होता है, तो जो भी करना है वो कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे जो फोर्स आप सब मिलके लगाते हो वो लिमिटिंग friction से ज्यादा हो जाता है। समझ रहे हो ना बात को, समझ रहे हो ना बात को? तो उस टाइम पे आप सारे मिलके जितना फोर्स लगाते हो वो लिमिटिंग friction से ज्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से सारी चीजें पॉसिबल होती है। फिर आगे बढ़े, static friction देख लो भाई, सारी बातें वही लिखी है। This frictional force is effective before relative motion begin. जब बॉडी और सरफेस के बीच में मोशन शुरू नहीं होता जब बॉडी और सरफेस के बीच में मोशन स्टार्ट नहीं हुआ तब तक static friction रहता है, जैसे मोशन शुरू हो जाएगा आएगा काइनेटिक friction. तो ये frictional force तब तक काम करता है जब there is no there is no relative motion between the body and the surface. It is self adjusting बेटा, सेल्फ एडजस्टिंग बता दिया मैंने आपको, अपनी वैल्यू खुद चेंज करता है लेकिन up to a certain limit, इसकी भी एक लिमिट होती है, है ना। Its numerical value is equal to the external applied force, ये भी मैं आपको बता चुका हूं कि इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगी वो एक्सटर्नल अप्लाइड फोर्स के बराबर है। इसकी मैक्सिमम वैल्यू को लिमिटिंग friction कहते हैं and the limiting friction is given by mu S into N. इसकी मैक्सिमम वैल्यू को लिमिटिंग friction कहते हैं which is given by mu S into N. Mu S is the coefficient of the static friction. Note कर लो भाई, जल्दी से कर लो नोट, फिर हम आगे बढ़ेंगे। किया सभी ने नोट? चलिए बेटे आगे आइए। Limiting friction, limiting friction, magnitude of the limiting force between bodies in contact is directly proportional to the normal reaction. So F L is proportional to N. Direction is opposite to the direction in which the body is on the verge of moving. Verge of moving मतलब जिस डायरेक्शन बॉडी चलना स्टार्ट होगी उसके अपोजिट डायरेक्शन में लिमिटिंग friction लगेगा। जैसे कि मान लो ये भाई साहब ने इधर फोर्स लगाया और बॉडी अगर इधर चलना शुरू होगी, बॉडी का मोशन अगर इस तरफ होगा तो लिमिटिंग friction इस तरफ लगाएंगे, है ना, तो वो वाली बात है। It depends on the nature of the material of the surface in contact. ये बात तो मैं भी आपसे बोलता हूं, सारे friction force डिपेंड करते हैं on the nature of the material of the surfaces in contact. Its value is more than other types of friction. बाकी जितने भी friction पढ़ोगे सबसे ज्यादा वैल्यू लिमिटिंग friction की ही होती है, पढ़ेंगे आगे इसके बारे में। सो, यहां से प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाओगे तो यहां पे आएगा बेटा म्यू एस इंटू एन। तो ये वाला फॉर्मूला मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। तो ये लिमिटिंग friction होता है, जल्दी से इसको नोट कर लो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। किया नोट? किया क्या नोट? आगे बढ़ते हैं, काइनेटिक friction पे आते हैं। जरा गौर फरमाइएगा काइनेटिक friction की बातें। मैं फिर से वही डायग्राम बना रहा हूं जिसमें आप तीनों ने मिलकर फोर्स लगाया था, तो वही डब्बा अभी हमारे पास है फिर से। सो, अब फिर से वही बॉक्स, एक फोर्स आपने लगाया था, एक फोर्स आपके बड़े भैया ने लगाया था और एक फोर्स लगाया था बाबूजी ने, है ना। यहां पे पचास न्यूटन का फोर्स तो इन्होंने लगा दिया था, बीस न्यूटन का फोर्स इन्होंने लगा दिया था और दस न्यूटन का फोर्स मैं लगा रहा था। सो, कुल मिला के इन तीनों का जो सम था, इन तीनों का जो एड ऑन करके हमें मिल रहा था, that will be like total force इस पे लग रहा था इधर की तरफ which is of eighty newton.
तो fifty plus twenty plus ten will be your eighty newton. तो बॉक्स पे कंप्लीटली जो फोर्स लग रहा था वो एटी न्यूटन का था। बॉक्स पे जो कंप्लीटली फोर्स लग रहा था it will be of eighty newton. हाँ सर बिल्कुल वो एटी न्यूटन का फोर्स लग रहा था। तो क्या इस केस में लिमिटिंग friction आपके पास क्या थी? हमें याद है सर लिमिटिंग friction हमने बोला था थर्टी न्यूटन। सर आपको कैसे पता? अरे सोच लो थोड़ी देर के लिए। हमने सोचा था कि लिमिटिंग friction थर्टी होगी। अब यहां पे देखो अप्लाइड फोर्स F है and applied force F is greater than the limiting friction. अगर F limiting friction से बड़ा है then there is a relative motion between, there will be a there will be a relative motion, there will be a relative motion between block and ground. और बेटा अगर ऐसा सिनेरियो हो रहा है तो इस केस में भी friction आएगा। ऐसा कुछ हो रहा है तो यहां पे भी friction आएगा and the friction is given by the kinetic friction. इस केस में भी बेटा friction आता है और यहां पे जो friction आएगा it is a kinetic friction. यहां पे मोशन हो रहा है बॉडी का, क्योंकि भाई सीधी सी बात है F is greater than F L, तो यहां पे there will be a relative motion between the block and the ground. और जब यहां पे ब्लॉक और ग्राउंड के बीच में रिलेटिव मोशन आता है तो भी friction लग रहा होगा and that is called the kinetic friction. बेटा इसको कहते हैं काइनेटिक friction या फिर स्लाइडिंग friction. सर आपने तो कहा था कि अगर रिलेटिव मोशन को अपोज करता है friction तो क्या ये नहीं करेगा? बिल्कुल बेटा ये भी रिलेटिव मोशन को अपोज करेगा। क्यों से? अगर मान लो काइनेटिक friction नहीं होता, सुन सुनो, अगर ये काइनेटिक friction नहीं होता तो किसी भी ऑब्जेक्ट को आप एक बार मोशन प्रोवाइड करा देते, उसके बाद वो चलता जाता चलता जाता चलता जाता। लेकिन ऐसा नहीं होता है। एक बार किसी बॉडी को मोशन प्रोवाइड करा दिया तो थोड़े से दूर जाके वो रुक जाता है। किसकी वजह से? काइनेटिक friction की वजह से। और एग्जांपल देखना है तो तुमने देखा होगा टेबल को खिसकाते हो, अलमारी को खिसकाते हो तो साउंड आता है। जैसे जैसे वो जमीन पे खिसकता है तो आपको साउंड सुनाई देता है। ये है वो रिस्पॉन्सिबल। क्यों? क्योंकि भाई ये मूव करना चाहता था, लेकिन ये क्या कर रहा है, इसके मोशन को अपोज कर रहा है। ये चाहता था कि मैं इधर वेलोसिटी इंक्रीज करता जाऊं, इंक्रीज करता जाऊं। इसने बोला कहां, हाँ कहां वेलोसिटी इंक्रीज करो अपनी, डिक्रीज करूंगा मैं, डिक्रीज करूंगा। इसकी वजह से इस बॉक्स की काइनेटिक एनर्जी का लॉस हुआ। समझ बात को। ये जो अस्सी न्यूटन का फोर्स है ये बॉक्स को इस डायरेक्शन में क्या चाहता है, एक्सेलरेट करना चाहता है। एक्सेलरेट करने का मतलब क्या है कि वो इसकी वेलोसिटी को इंक्रीज करना चाहता है। लेकिन ये काइनेटिक friction क्या कर रहा है बेटा, डी एक्सेलरेट कर रहा है इस बॉक्स को। अस्सी न्यूटन का फोर्स क्या कर रहा है, एक्सेलरेट कर रहा है, वो वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है। और ये काइनेटिक friction क्या कर रहा है बेटा, डी एक्सेलरेट कर रहा है। डी एक्सेलरेट कर रहा है तो मतलब इसकी काइनेटिक एनर्जी का लॉस करवा रहा है ये।
तो बेटा ये एनर्जी का जो लॉस हो रहा है वो कहां जा रहा है? हीट के फॉर्मेट में निकल रहा है, एनर्जी के फॉर्मेट में निकल रहा है। तो आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप टेबल खिसकाते हो या अलमारी खिसकाते हो तो आवाज आती है, या इवन आप अपने हाथों को रब करो, आती है आवाज, गर्म हो जाते हैं हाथ। हाँ, तो ये भी तो क्या है, रिलेटिव मोशन हो रहा है। यहाँ पे दोनों हाथों के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा है, लेकिन साथ ही साथ आप देखो तो काइनेटिक friction लग रहा है, यहाँ पे स्लाइडिंग friction लग रहा है मेरे हाथों के बीच में। मेरे दोनों हाथ एक दूसरे के रेस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन कर रहे हैं और इनके बीच में लग रहा है काइनेटिक friction. और अब ऐसा करूंगा तो आवाज आ रही है, तो एनर्जी का लॉस हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी का, जो कि कन्वर्ट होता है हीट के फॉर्मेट में और एनर्जी के फॉर्मेट में। ठीक है, तो kinetic friction is given by mu K into N. तो ये काइनेटिक friction का फॉर्मूला भी बन जाता है। तो इसको छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> याद रहेगी बातें ये, F K equals to mu K into N, यहां पे काइनेटिक friction का ये फॉर्मूला हमारे पास आ जाता है। नोट कर लो यार जल्दी से, हो गया होगा। सो, देख लो भाई, <clears throat> if a body is in the relative motion, the friction opposing its relative motion is called as the kinetic friction. Its value is always slightly less than the limiting friction. Obviously बात है भाई, एक ऑब्जेक्ट को जब आप मूव करने की कोशिश करते हो, एक अलमारी को जब आप खिसकाने की कोशिश करते हो, तो स्टार्टिंग में जोर लगाना पड़ता है। एक बार अगर वो खिसक जाए तो फिर हमें इतना ज्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता। ऑब्जर्व किया होगा कभी ऐसा करोगे तो, पहले किया है तो किया होगा ऑब्जर्व, अगर नहीं किया तो आगे ट्राई करना, देखना। भारी अलमारी होगी उसको एक बार खिसकाने की कोशिश करना, बहुत जोर लगता है, बहुत जोर लगता है, लेकिन एक बार वो खिसक जाए ना, उसके बाद फिर इतना ज्यादा जोर लगाने की जरूरत नहीं होती। तो क्यों? क्योंकि काइनेटिक friction की जो वैल्यू होती है ना वो लिमिटिंग friction से, काइनेटिक friction की जो वैल्यू होती है ना वो लिमिटिंग friction से कम होती है। ये भी एन पे डिपेंड करता है, इसकी वैल्यू भी जो है टाइप ऑफ मोशन पे डिपेंड नहीं करती कि एक्सेलरेटेड मोशन है, रिटार्डेड मोशन है, या फिर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, because it's a constant force बेटा। तो कोई तुमसे बोले कि भैया एक ऑब्जेक्ट है जो कि पांच मीटर पर सेकंड से चल रहा है, दूसरा ऑब्जेक्ट टेन मीटर पर सेकंड से चल रहा है, तो friction ज्यादा टेन मीटर पर सेकंड वाले पे लगनी चाहिए। ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो अगर कोई तुमसे बोल दे कि एक ऑब्जेक्ट है, एक गाड़ी है हमारे पास, या चलो एक बॉक्स है, है ना, ये बॉक्स चल रहा है फाइव मीटर पर सेकंड से, एक नीचे वाला बॉक्स ये चल रहा है टेन मीटर पर सेकंड से, तो हमसे कोई बोले कि भैया यहां पे जो काइनेटिक friction लगेगा वो ज्यादा होगा as compare to the kinetic friction जो यहां लग रहा है, तो ऐसी कोई बातें बोले ना बेटा तो उसको बोलना पागल हो गया क्या, ऐसा कुछ नहीं होता है। काइनेटिक friction तो एक कांस्टेंट फोर्स है। अगर यहां पे मटेरियल सेम है और दोनों का सेम मास है तो वो कितने भी स्पीड से चले वो सेम ही रहता है।
देखा, हाँ सेम मास है, सेम मटेरियल है, तो काइनेटिक friction दोनों के केस में सेम रहेगा। डजंट मैटर कि वो कितनी स्पीड से चल रहा है, कितने एक्सेलरेशन से वो चल रहा है, इन सब से कोई फर्क नहीं पड़ता है बेटा, क्योंकि ये कांस्टेंट फोर्स है, ये इसको फर्क पड़ता है नॉर्मल से और इसको फर्क पड़ता है कैसा मटेरियल है इनमें, ठीक है। चलिए भाई, its numerical value equals to F K equals to mu K into N. समझते हो? इस डायग्राम को देखो बेटा, ये गाड़ी आपको दिख रही होगी, ऐसे ही एक डायग्राम मैं आपको आगे भी बताता हूं। यहाँ पे जरा गौर फरमा के मुझे एक बात बताना, कांस्टेंट फोर्स है ना, दोनों ही बराबर है। अच्छा, अगर यही friction की बातें मैं इंक्लाइन प्लेन पे करूं तो, अगर यही friction की बातें मैं इंक्लाइन प्लेन पे करूं तो बोला जाए यहां पे एक बॉक्स रखा हुआ है, एम मास का है, यहां पे एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा है, है ना, और ये बॉक्स यहां पे क्या है बेटा, स्लाइड कर रहा है नीचे की तरफ with some force of m g sine theta. Obviously बात है, ऐसे ही फोर्सेस लगते हैं इसके ऊपर, एक इधर की तरफ लगेगा एम जी कॉस थीटा, ये नॉर्मल। अच्छा, मैं बोलूं कि अगर ये बॉक्स रेस्ट पे है तो बताओ भाई कितना यहां पे, मैं बोल दूं कि अगर ये बॉक्स रेस्ट पे है then friction की वैल्यू बताइए कितनी होगी। अगर मैं बोलूं कि ये बॉक्स रेस्ट पे है तो friction की वैल्यू कितनी होगी, अगर ये बॉडी रेस्ट पे है तो friction की वैल्यू कितनी होगी। तो सर अगर ये बॉडी रेस्ट पे है तो पहली बात तो रेस्ट पे होने की वजह से यहां पे लगेगा static friction इस डायरेक्शन में, और ये static friction हमेशा अप्लाइड फोर्स यानी कि एम जी साइन थीटा के बराबर हो जाएगा। कोई शक तो नहीं है ना इसमें बेटा? अगर मैं बोलूं कि ये बॉडी रेस्ट पे है तो उसके इसमें static friction बता दिया सर। अच्छा, यहीं पे अगर मैं बोलूं कि ये बॉडी मूव कर रही है तो फिर उसके इसमें friction क्या होगा? And if the body is moving, if body is sliding down, body is sliding down, तो उसके इसमें क्या होगा बेटा, यहां पे आएगा kinetic friction which is given by mu into N, mu into m g cos theta. कोई शक वाली बात तो नहीं है ना बेटा इसमें, है ना? अगर यहां पे डिपेंड करता है कि आपको static friction का कोएफिशिएंट दे रखा है या फिर काइनेटिक friction का कोएफिशिएंट दे रखा है। तो अगर बॉडी रेस्ट पे है तो F S equals to m g sine theta, लेकिन अगर ये बॉडी स्लाइड करने लग जाए नीचे की तरफ, अगर इसका मोशन होने शुरू हो जाए नीचे की तरफ, तो फिर क्या करेंगे उस केस में there will be a kinetic friction here, and the kinetic friction is given by mu k into n. So mu n जो होगा बेटा वो नॉर्मल जो होगा वो mg cos theta के बराबर हो जाएगा, n की जगह mg cos theta put कर देना फिर, है ना, बहुत आसान काम। तो इसको छाप लो जल्दी से। तो यहाँ पे भी यही सब चीज हो रही है ना, यहाँ पे देखो इधर लगेगा mg का, अभी मैं रोलिंग वाले पार्ट पे नहीं चल रहा हूं। एम जी कॉस थीटा, यहाँ पे m g sine theta, sliding को ही कंसिडर करते हैं, यहाँ पे friction लग जाएगा इधर पीछे की तरफ। अगर वो काइनेटिक वाला है तो म्यू इंटू नॉर्मल होता है, है ना, फिर उसके हिसाब से आप नॉर्मल की value m g cos theta होती है, mu k m g cos theta. छाप लो इसको जल्दी से। नोट किया सभी ने, कर लिया नोट? यहां पे आओ, ये सारी बातें लिख लो। कितने भी स्पीड से चलो, कितने भी एक्सेलरेशन से चलो, friction को कोई मतलब नहीं होता इन चीजों से। फिर वो इंक्लाइन पे आएगा तो कैसे सॉल्व करना है इसको, समझते हो ना बात को। चलिए भाई, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे आ, मैं करता हूँ इस सेशन का समापन। उम्मीद करता हूँ कि जो friction मैंने आपको समझाया है वो आपको समझ आया होगा। जो मैंने टाइप्स ऑफ friction आपको बताए हैं वो आपको समझ आए होंगे। friction का जो फॉर्मूला है मैंने बताया वो आपको समझ आया होगा। किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है वो समझ आया होगा। ये पता चला होगा कि friction मोशन को अपोज करता है कि सपोर्ट करता है। उसके अलावा static friction क्या है, लिमिटिंग friction क्या है, काइनेटिक friction क्या है, ये बारी सारी बातें आपको समझ आई होगी। हाँ, इसके अलावा और भी चीजें हैं जो हम अपने अगले लेक्चर में डेफिनेटली कवर करेंगे, तो उसके लिए आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। बाकी आज के लेक्चर की अगर डी पी पी आपको चाहिए तो उसके लिए आप हमारे official website W W W dot magnet brains dot com पे जाइए, आई I T JEE में आपको जाना है और यहाँ पे आपको मेरे लेक्चर्स मिल जाएंगे बेटा। जैसे वॉच now पे क्लिक करते हो एक और पेज तुम्हारे आंखों के सामने दिखेगा, जिसमें इधर की तरफ जहां पे वॉच ऑल वीडियोस लिखा हुआ है, यहां पे जाना, यहां पे आपको सारे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे बेटा। डी पी पी आपको यहीं मिल जाएगी, तो डीपीपीज भी आप यहीं से ले लीजिए और साथ ही साथ इन डी पी पी का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको यहीं से मिल जाएगा। तो सारी की सारी चीजें आपके लिए अवेलेबल है इधर। तो एक बार आप वेबसाइट पे विजिट करके देख लीजिए, आपके लेक्चर्स, हर एक लेक्चर यहां पे प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करके रख दिया गया। तो इससे आपका बहुत टाइम बचने वाला है। रादर देन वीडियो को आप जो इधर उधर जाके ढूंढते हो ना, वो सब नहीं करना पड़ेगा। आप सीधा लेक्चर पे जाओ, अपने डाउट्स को कंसीडर करो, ठीक है। साथ ही साथ ये सारी चीजें आपके लिए फ्री रहेगी बेटा, तो कभी ऐसा नहीं होगा कि आपसे इस कोर्स का कोई अमाउंट मांगा जाए, कोई सब्सक्रिप्शन लेने के लिए बोल दिया जाए या फिर कोई कूपन कोड वाली बातें बोली जाए, क्योंकि वो हमारे यहां नहीं चलता है सब, है ना। हाँ, तो ये सारे आपके लिए फ्री है, जितने बार आपको आके लेक्चर्स देखने उतने बार देखिए, कोई रोक टोक नहीं होगी। ओके, तो ये सारी वेबसाइट है, आप एक बार चेक जरूर कीजिएगा। इसके अलावा चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो वो जो लाल बटन है सब्सक्राइब को, उसको अभी के अभी दबा दो यार, किसका वेट करते हो तुम लोग, दबा दो। उसके बगल में जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कर देना, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। बाकी अपने दोस्तों तक सेशन जरूर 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 पहुंचाना है, उनको बोलना है कि भाई अगर जेई की प्रिपरेशन करनी है, एडवांस लेवल तक जाना है, तो मैग्नेट ब्रेन्स आके ज्वाइन जरूर करें, ताकि उनको भी वो सारे बेनिफिट्स मिल सके, वो सारे फायदे मिल सके जो आप लोगों को मिल रहे हैं, है ना। चलिए भाई, बहुत शानदार। बाकी सेशन अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना। बस इतनी ही बातें थी आज के इस अमेजिंग सेशन की। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very best.